Ghatna Chakra preview ancient Indian history topic है बुद्धिज़्म। आज हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं बुद्धिज़्म को। ऑलरेडी इससे पहले जो हमारे टॉपिक्स थे जिसमें हमने पढ़ा था स्टोन एज के बारे में, उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर थर्ड टॉपिक था हमारा वैदिक एज। तो इन सब की सेपरेट वीडियोस ऑलरेडी चैनल के ऊपर अपलोड की जा चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको वो सारी ही वीडियोस मिल जाएंगी। इसमें घटना चक्र में हम सिर्फ जो इसका एमसीक्यू पार्ट है सिर्फ उसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बल्कि एमसीक्यू से पहले जो थ्योरिकल पार्ट जो होता है हम उसको भी यहाँ पर पूरा अच्छे से उसको पढ़ रहे हैं। और ये जो बुक है, आप चाहे किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। इसमें अपने आप में ही बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो ऑलरेडी जो प्रीवियस जो एग्जाम्स वगैरह हैं उसमें आ चुके हैं या फिर आने के चांसेस हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के टॉपिक को, जिसमें हम बात करें बुद्धिज़्म की। ओके, तो ये है हमारा टॉपिक बुद्धिज़्म। इससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। जहाँ पर भी आपको लगे कि वीडियो काम किया आपके, तो वहीं पर ही रुककर थोड़ी देर के लिए वीडियो को लाइक कर देना, और अगर हो सकता है तो शेयर भी कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गौतम बुद्ध का जो जन्म था वो हुआ था लुम्बिनी में, नियर कपिलवस्तु इन 563 बीसी। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि उनका जन्म कहाँ हुआ था, तो लुम्बिनी में हुआ था, 563 बीसी में हुआ था। बात करें उनके जो फादर्स नेम था वो था शुद्धोधना, और वो चीफ थे शाक्या क्लैन के। इनकी जो मदर थी उनका नाम था माया देवी, या बोल सकते हो महामाया, और वो कहाँ से थी, वो जो कोलियन क्लैन थे वो वहाँ से थी। जो उनका चाइल्डहुड था, अ, का जो नाम था गौतम बुद्ध का वो था सिद्धार्थ, जो उनका बचपन का नाम था सिद्धार्थ था। Few days after his birth his mother died, और उसके बाद फिर जो उनकी, उनका जो पालन पोषण था वो इनकी जो मौसी थी प्रजापति गौतमी, उन्होंने किया, और उन्हीं के नाम पे फिर इनका नाम रखा गया गौतम बुद्ध। इनकी शादी हो गई थी जब ये खा-, खाली 16 साल के थे, और उनकी वाइफ का नाम था यशोधरा, जो डॉटर थी शाक्या क्लैन की। बात करते हैं बुद्धिस्ट जो टेक्स्ट है उसकी, उस पर अगर हम देखें तो जो उनकी वाइफ है उनको और बाकी नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि गोपा, बिम्बा, ठीक है ना, भड़क चन्ना, तो ये कुछ नाम हैं जिनसे उन्हें जाना जाता है। तो आप ये सारे नाम एक बार अच्छे से, अ, देख लेना कि हो सकता है कि उनकी जो वाइफ है उनके नाम ही पूछ लिए जाए। जो उनका बेटा था उनका नाम था Rahul. Four scene have a great impact on Buddha's life. और वो चार सीन क्या थे, एक तो थे कि ओल्ड मैन, एक बीमार आदमी, ठीक है ना, एक deceased and the blessed saint, ठीक है। तो ये चार लोग उन्होंने देखे और इससे उनकी एक लाइफ पर एक हमें देखने के लिए मिलता है कि एक काफ़ी बड़ा जो प्रभाव देखने के लिए मिला। सिद्धार्थ ने डिसाइड कर लिया कि वो अपनी वाइफ को और अपने बच्चों को और अपने घर को छोड़ देंगे, और वो छोड़ गए जब वो सो रहे थे। अब जब उन्होंने ये सब चीज़ें त्याग दी तो वो, अ, जो सिद्धार्थ थे उस टाइम पे जो उनकी एज थी वो सिर्फ 29 ईयर्स ओल्ड थी। Abandoning of home in Buddhist text has been called the Mahabhinishkramana, ठीक है ना। तो जब उन्होंने अपने घर को छोड़ा तो उस बात को ये कहा गया, जो ये टर्म है उसको ये कहा गया, ठीक है। He met the Acharya of, uh, Sankhya philosophy. उसके बाद वो आचार्य से मिलते हैं जिनका नाम था अलार कलमा, और ये सांख्य फिलोसफी से बिलोंग करते थे। और ये कहाँ पर मिले थे इनसे, तो ये वैशाली में मिले थे।
सिद्धार्थ रीच राजगृह। अब सिद्धार्थ कहाँ पहुँचते हैं? तो ये राजगीर पहुँचते हैं, जिसे राजगृह भी बोलते हैं, और वहाँ पर एक दूसरे धर्म आचार्य से मतलब एक मिलते हैं जिनका नाम था धर्माचार्य रुद्रक रामपुत, ठीक है। तो ये उनका पूरा नाम था। तो यहाँ पर पहले कौन थे उनके गुरु? तो अलार कलमा, और दूसरे ये Rudrak Ramaputta. Gautama got enlightened in the might of Vaishakh Purnima after six year of continuous meditation. देखिए इनका जो इनलाइटमेंट होता है पूरे छः साल की घोर तपस्या के बाद, मेडिटेशन के बाद इनको इनलाइटमेंट इनका होता है। किस ट्री के नीचे होता है? तो बोधि ट्री, ठीक है ना, के नीचे होता है जो बोध गया में है। और इस टाइम तक उनकी एज हो जाती है थर्टी फाइव ईयर्स। जब इनका इनलाइटमेंट हो जाता है तब इनको कहा जाता है Buddha. After the name of Buddha it is it is Tathagata, which means whose truth is the knowledge. दूसरा और क्या बोलते हैं? तथागत। इसका मतलब था whose truth is the knowledge. He was called Shakya Muni due to his birth in a Shakya clan. तो इनके बर्थ की वजह से ही इन्हें शाक्य मुनि नाम से भी बुलाया जाता है, क्योंकि शाक्य क्लैन में इनका जन्म हुआ था। अब इनके एनलाइटमेंट के बाद क्या होता है? Gautam Buddha started preaching his opinion. वो अपने जो, अ, जो भी उन्हें अपने एनलाइटमेंट से जो भी सीखने के लिए मिलता है वो अब यहाँ पर उसको लोगों को बताना शुरू करते हैं। फ्रॉम उरुवेला, उरुवेला कहाँ है? ये बोध गया में है। ही फर्स्ट रीच्ड ऋषिपत्तनम, जो सार, अ, सारनाथ वाराणसी है उसी को ऋषिपत्तनम कहा गया था उस समय पे। तो ये उरुवेला, ठीक है, from Uruvela he first reached Rishipattanam and there he gave the first sermon to five Brahman sanyasi. और वहाँ पर जाकर ये सारनाथ में यहाँ पर ये पहली बार पांच ब्राह्मणों को अपने उपदेश देते हैं। The first sermon was called Dharma Chakra Parivartan. जो उनका पहला उपदेश होता है उसको कहा गया था धर्म चक्र परिवर्तन। क्या कहा गया था? धर्म चक्र परिवर्तन। Symbol of Buddhism related to the life of Buddha. इनके, अ, लाइफ में जो भी इवेंट्स हुए हैं उसको एक सिंबल से डिनोट किया गया है। जैसे कि जो उनका जन्म है उसको डिनोट किया जाता है लोटस या फिर बुल। जो ग्रेट डिपार्चर था, मतलब जब ये अपने घर को छोड़ते हैं, महाविभिनिष्क्रम जिसे हम कहते हैं, तो उसे डिनोट किया गया हॉर्स से। जब इनका एनलाइटमेंट होता है, जिसे हम निर्वाण बोलते हैं, तो वो उसके लिए पीपल या फिर बोधि ट्री, क्योंकि उसी के नीचे बैठ के इनका एनलाइटमेंट हुआ था। जो इनका पहला सरमन था, पहला उपदेश था, उसे धर्म चक्र परिवर्तन बोला गया, जिसे रिप्रेजेंट किया गया व्हील से। लास्ट है परिनिर्वाण, जब इनकी डेथ होती है और उसे यहाँ पर सिम्बलाइज किया गया स्तूप से, ठीक है। तो ये आप याद रखना, ये क्वेश्चंस बहुत बनते हैं इन पे। He spent second, third and fourth year of reign at the Rajgriha. तो जो उनकी सेकंड, थर्ड और जो फोर्थ ईयर था रेन का, उसे ये राजगृह में इन्होंने स्पेंड किया। और Bimbisara the ruler of Magadha built a Mahavira Mahavihara called the Veluvana forest resident. और उस समय मगध के रूलर थे बिम्बिसार, उन्होंने इनके लिए महाविहारास भी बनवाए थे और जिसे हम वेलवन भी बोलते हैं। ये इनके रहने की जगह थी कि वो बारिश में कहाँ रुकेंगे। अब ट्रैवलिंग फ्रॉम राजगिरा बुद्धा कहाँ पहुँचते हैं? वैशाली पहुँचते हैं, जो कैपिटल थी लिच्छवी की। यहाँ पर ये अपने पाँच साल बिताते हैं बारिश के। And Licchavi build the famous Kutagrashala in a Mahavan forest residence. देखिए यहाँ पर बिम्बिसार ने क्या बनवाया था मगध में? तो महाविहारास बनवाए थे, जिसे वेलावन भी कहा गया। आगे जब ये राजगिरा से वैशाली गए, अब वैशाली में लिच्छवी क्लैन था, अब वहाँ पर ये पाँच साल रुके तो लिच्छवी वालों ने इनके लिए क्या बनवाया? तो कुटाग्रशाला बनवाई। क्या बनवाई? कुटाग्रशाला बनवाई इनके रहने के लिए। Vaishali Vaishali's royal courtesan Amrapali become his disciple. अब जो वैशाली में रॉयल कॉट्समैन थे जिनका नाम था अम्रपाली, वो इनके डिसिपल बन गए। And provided his Amar Vatika for the residence of Buddhist monk. और इन्होंने अपनी जो अमर वाटिका थी वो इनके जो जितने भी बुद्धिस्ट, अ, मॉन्क थे उनको दे दी कि आप यहाँ पर रह लो। In the eighth year of enlightenment, अब इनके एनलाइटमेंट के आठवें साल में Gautam Buddha permitted women to enter as a bhikshuni into Buddhist sangha. अभी तक इनका जो संघ था उसमें महिलाओं को आना पूरी तरह से वर्जित था, महिलाओं के लिए नहीं थी परमिशन। लेकिन अब आठवें साल में आके इन्होंने जो महिलाएं थी उनको भी परमिशन दे दी कि वो भी बुद्धिस्ट संघ में आ सकती हैं। वैशाली में जो ये बुद्धिस्ट संघ था, किसकी एडवाइस पर? तो इनके डिसिपल थे आनंद, उनकी एडवाइस पर। इसमें जो पहली महिला थी जिन्होंने इनके संघ से जो जुड़ी थी वो थी इनकी खुद की आंट महाप्रजापति, जिन्होंने इन्हें पाला था, जो इनकी मदर थी, स्टेप मदर थी। देवदत्त इनके कज़न थे, हम सबने बचपन में स्टोरी सुन रखी है। तो जो देवदत्त थे वो इनके कज़न थे बुद्ध के। Devadatta first, uh, ली become a follower and then become a enemy of Buddha. तो शुरू में तो ये इनके अच्छे दोस्त रहते हैं, इनके फॉलोवर बन जाते हैं, कि बाद में इनके दुश्मन बन जाते हैं, क्योंकि ये चाहते थे कि बुद्ध को उनकी जगह से हटा के बुद्धिस्ट संघ में ये बन जाए, मतलब जो अभी जो गौतम बुद्ध की जो जगह है बुद्धिस्ट संघ में, उस जगह को ये लेना चाहते थे और उस संघ का हेड बनना चाहते थे, लेकिन ये उसमें कामयाब नहीं हुए, तो इसलिए ये उनके दुश्मन हो गए। The most propagated scale of Buddhism was in Kosal state. A wealthy businessman named Anathapindika of the Kosala kingdom became his disciple and denoted him Jetavana Vihara for the Buddhist Sangha. एक बहुत ही बड़े बिजनेसमैन थे जिनका नाम था अनंत पिंडक, ठीक है ना, ये कोशल किंगडम से बिलोंग करते थे। बाद में ये क्या हो गए, ये बुद्ध के यहाँ पर डिसिपल बन गए और यहाँ इन्होंने क्या डोनेट कर दिया, जो जेतवन विहार है वो बुद्धिस्ट संघ को यहाँ पर दान कर दिए कि आप रहिए यहाँ पर। कौशल किंग जो प्रश्नजीत थे उन्होंने भी बौद्ध धर्म को अपना लिया अपनी फैमिली के साथ, और इन्होंने भी यहाँ पर ये जो, अ, पुभरामा विहार करके ये बनवाया, अ, बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए। Buddha spent his last rainy season, तो जो बुद्ध थे उन्होंने अपने जीवन के जो आखिरी रेनी सीजन था वो कहाँ पे बिताया था, तो वो वैशाली में बिताया था। While preaching Buddhism he reached Pava, और बुद्धिज्म को प्रीच करते करते ये पावा पहुंच गए और वहाँ पर ये रुके कहाँ पर, अमर वाटिका ऑफ चंद जो एक ब्लैक स्मिथ थे उनके यहाँ पर। उन्होंने बुद्ध को क्या दिया, शुक्र माद, अ, मदवा, ठीक है ना, दिया खाने के लिए। दिस कॉज्ड हिम ब्लीडिंग, और उसे खाकर इनकी तबीयत खराब हो गई। Then he went to Kushinagar, उसके बाद ये कुशीनगर गए। Here he gave his last sermon to Subhadda, और यहाँ पर इन्होंने अपना आखिरी उपदेश दिया किसको, सुभद्र को। इनकी मृत्यु हो जाती है कुशीनगर में, जो कैपिटल थी रिपब्लिक म-, अ, मल की, ठीक है ना। और इनकी डेथ कब होती है, तो 483 बीसी में होती है, जब इनकी जो उम्र है वो 80 साल होती है। In Buddhist text this event is called the Mahaparinirvana, और इनकी जो डेथ है उस इवेंट को, अ, बुद्धिस्ट टेक्स्ट में कहा गया है महापरिनिर्वाण। जैसे कि इनकी लाइफ के जितने भी इवेंट्स हैं उसे किसी ना किसी को, अ, नाम दिया गया और एक सिंबल दिया गया है।
Buddha first sermon is termed as Dharma Chakra Parivartan. जो बुद्ध थे उनका जो फर्स्ट सरमन था उसको धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया था और इसको डिनोट किया जाता है किस सिंबल से, तो व्हील से। महापरिनिर्वाण को किससे, किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है, तो स्तूप से। ये जो सरमन था इसमें बताया था दुखों का कारण क्या है, हम मतलब जो भी इनकी पूरी वो थी, जो ये बताना चाहते थे, जो उनकी खुद की ज्ञान प्राप्ति थी, उन्होंने लोगों को बताई कि हम, हमें दुखों का क्या कारण है, दुख कैसे आते हैं और उनका क्या सोल्यूशन है। The concept of eight fold path ये लेकर आए। Form the theme of Dhamma, Dharma Chakra Parivartan Sutta, और इन्होंने इस तरह की थीम चलाई which means sermon of the turning of the wheel of law. इन्होंने यहाँ पर क्या किया, नोबल एट फोल्ड पाथ है जिसे हम फोर, अ, नोबल ट्रुथ भी बोल सकते हैं, मतलब ये सॉरी दोनों चीज़ें अलग हैं, noble eight fold path and four noble truth, इसको क्या क्या एक्सेप्ट किया और इसे साथ में जो अपने बुद्धिज्म में और जो लोग हैं उन तक फैलाया। चार जो नोबल ट्रुथ थे वो क्या थे ये देखते हैं। पहला है देयर इज सफरिंग, ठीक है, उसके बाद there is a cause of suffering, there is a cessation of suffering and is a path leading to the cessation of suffering. The main reason for the spread of the Buddhism was its simplicity. इसका मेन कारण ही यही था कि ये इतना ज़्यादा स्प्रेड हो गया कि सिंप्लिसिटी बहुत थी। Its eight fold path known as the Arya Satya, जो उसके एट फोल्ड पाथ थे उसको आर्य सत्य भी बोला जाता था। और उसका जो बेसिकली जो कॉन्सेप्ट था वो था नॉन वायलेंस, और काफ़ी सिंपल था और इतना ईजी था कि हर जो कॉमन पीपल है, मतलब कोई भी एक, अ, ऐसा इंसान है कि मतलब जिसे जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है या बहुत एक सिंपल सा आदमी है तो वो भी इसको बहुत ही अच्छे से समझ पाएगा। Buddha spread his message in a simple language and the language of the common people. जैसे कि पहले जो बड़े वैदिक टेक्स्ट वगैरह थे वो सब संस्कृत में लिखे जाते थे, तो कॉमन पीपल के लिए उसको समझना बहुत मुश्किल होता था क्योंकि सबको संस्कृत पढ़ने और सुनने का अधिकार भी नहीं था। लेकिन जो बुद्ध हैं उन्होंने अपने मैसेज को एकदम सिंपल लैंग्वेज में रखा और जो लोग थे उनकी जो कॉमन लैंग्वेजेस थी, ठीक है ना, उसी में उन्होंने अपने जो सरमन वगैरह हैं वो दिए। Buddhism did not believe in the caste distinction. जो बुद्धिज्म है वो कास्ट डिस्टिंक्शन में बिलीव नहीं करता था पूरी तरह से। The non Brahmans particularly Dalit were attracted by the simplicity of Buddhism. अब वो, अ, ये जो कास्ट वगैरह में बिलीव नहीं करते थे, तो इसीलिए जो दलित थे वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट हुए बुद्धिज्म से। They also followed the missionary concept. अब देखिए बुद्धिस्ट काउंसिल की बात करते हैं। पहले जो बुद्धिस्ट काउंसिल है वो कब होती है, वो 483 बीसी में होती है। कब होती है? 483 बीसी में। ये उसी साल होती है जिस, जिस साल गौतम बुद्ध की डेथ होती है। कहाँ पर होती है? तो राजगृह में होती है और प्रेसिडेंट होते हैं महाकश्यप, और उस टाइम पे जो रूलर होते हैं वो होते हैं अजात शत्रु। जो सेकेंड होती है वो होती है 383 में, प्लेस है वैशाली, प्रेसिडेंट है सबकामी और ये कालाशोक के टाइम पे होती है। थर्ड वाली 247 बीसी पाटलिपुत्र, और इसमें जो प्रेसिडेंट होते हैं वो होते हैं मोगलीपुत्र तिस्सा और रूलर होते हैं अशोक। फोर्थ होती है फर्स्ट सेंचुरी एडी और कहाँ पर होती है? कुंडलवाना, जम्मू कश्मीर, और इसमें दो प्रेसिडेंट होते हैं वासुमित्रा और अश्वघोष, यहाँ वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, और ये हुई थी कनिष्क के टाइम पे। जो हीनयान और महायान है वो भी इसी के फोर्थ काउंसिल के टाइम पे ये सब चीज़ें और ज़्यादा एक ब्रॉड बेस पे हमें देखी गई। आगे देखते हैं।
First century who was believed in the traditional faith were called the Sthavir और थेरावादी। ठीक है, अभी ये बता रहा है कि फर्स्ट सेंचुरी के टाइम पे जो लोग ट्रेडिशनल, जो जैसे भी, अ, बुद्धिज्म चलता आ रहा था, उनकी जो सोच थी वो वही थी, ट्रेडिशनल वाली थी, है ना, तो उन लोगों को बोलते थे स्थावीर या फिर थेरावादी बोलते थे। जिन्हें लीड कौन कर रहे थे? महाकश्यचन, ठीक है ना, ये उनको लीड कर रहे थे। Those who accepted the change, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे वो ये चाहते थे कि हमें समय के साथ बदलना चाहिए और इन चे-, उन चेंजेस को एक्सेप्ट भी करना चाहिए, तो उन लोगों को कहा गया महासंघिका। ठीक है, देखिए जो लोग बौद्ध धर्म में किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं चाहते थे कि चाहे समय कितना भी बदल रहा है या कितना भी आगे बढ़ गया, हमें कोई चेंज नहीं चाहिए, हमें उसी में रखनी है जो हमारी पहले वाली सोच है, हमें वही बना के रखनी है, उनको बोलते थे स्थावर या थेरावादी, और इसको लीड कर रहे थे महाकश्यपन, ठीक है ना, महाकश्यपन ये बोल सकते हो आप। लेकिन जो लोग चाहते थे कि चेंज हो और वो उसको एक्सेप्ट करने के लिए भी तैयार थे, उन्हें बोलते थे महासंघिका, और इनको लीड कर रहे थे महाकश्यप। दोनों बातें समझ में आ गई। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में हुआ क्या, जो डोमिनेंस था वो महासंघिका का ज़्यादा हो गया, ठीक है, क्योंकि लोगों को चेंज लाना था अपने आप में, और इसलिए वो चाहते थे कि चीज़ें अगर इस तरह से हो सकती है तो हम वो पुराना जो ट्रेडिशनल, जो ट्रेडिशनली जो चलता आ रहा है हम उसको इतना फॉलो क्यों करें। अब फोर्थ काउंसिल पे हुआ क्या, जो कनिष्क के टाइम पे इन्होंने क्या किया, बुद्धिज्म को दो सेक्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक हीनयान हो गए और एक महायान। तो बौद्ध धर्म यहाँ पर दो सेक्ट्स में डिवाइड हो गया। महायान में क्या हुआ, गौतम बुद्ध को ट्रीट करते थे एज अ गॉड। जो महायान के लोग थे वो गौतम बुद्ध को ट्रीट करते थे भगवान की तरह। And its followers started worshipping Buddha through idols. और अब उन्होंने, अ, बौद्ध की यहाँ पर मूर्तियाँ भी बनानी शुरू कर दी और मूर्तियों को पूजना शुरू कर दिया। Gautam Buddha was elevated to the position of God during the period of Kanishka. Kanishka के टाइम पे और फोर्थ जो बुद्धिज्म की जो काउंसिल थी उसके टाइम पे अभी तक जो, अ, गौतम बुद्ध थे उनको एक ग्रेट मैन माना जाता था, है ना, कि एक महान व्यक्ति हैं वो। लेकिन अब यहाँ फोर्थ काउंसिल के बाद उनको भगवान का दर्जा दे दिया, उनकी मूर्तियाँ बना के पूजी जाने लगी। The fundamental difference between the Hinayana and Mahayana sect of Buddhism regarding through Buddha as a god. तो हीनयान और महायान में अगर आपसे कोई पूछता है कि सबसे बड़ा फ़र्क क्या है, तो सबसे बड़ा फ़र्क यही है कि जो हीनयान है, जो बिल्कुल जिसकी, जिसकी सोच अभी बिल्कुल तो पुरानी है, जो एकदम ओरिजिनल जो थॉट्स थे बौद्ध धर्म के, वो अभी भी उसी को ही फॉलो करते आ रहे हैं। उनका मानना था कि जो लॉर्ड बुद्ध हैं हम उन्हें भगवान की तरह नहीं पूजेंगे, वो एक महान इंसान थे, हम उन्हें इस तरह मानेंगे और उसके लिए हम कोई भी मूर्ति पूजा नहीं करेंगे। लेकिन जो महायान के लोग थे उन्होंने जो बुद्ध थे उनको भगवान बनाकर उनकी मूर्तियाँ बनाकर पूजना शुरू कर दिया था। Sarvastivada literally mean doctrine that all exist. ये सरस्वतीवादी क्या है, ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम है in which past, present and future phenomena all are held to have some form of their own existence. Like all Buddhist, Sarvastivadins consider everything empirical to the transient, but they maintain that the dharma factor are eternally existing reality. Impermanence को क्या बोलते थे, अनित्य बोलते थे, is one of the essential doctrine and a part of three marks of the existence in Buddhism. These doctrine was presented by the Buddha himself. तो ये जितने भी हमने मोटी मोटी टर्म्स पढ़ी हैं सारी वही हैं जो खुद जो लॉर्ड बुद्ध है उन्होंने बताई हैं।
The doctrines assert that all the conditioned existence without an exception is a transient, evanescent, inconstant, and the impermanence is a source of dukkha and suffering. देखिए अब बात करते हैं नागार्जुन की। Nagarjuna primary contribution to Buddhist philosophy was the use of the concept of शून्य। तो देखिए जहाँ पे शून्य की बात आ जाए आपको बिल्कुल आंख बंद करके टिक कर देना नागार्जुन के साथ। इनका फेमस लिटरेरी वर्क था जिसका नाम था माध्यमिका कारिका, और यहाँ पर इन्होंने बताया था जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी थी उसके बारे में, इसके थ्रू। ओके, और Nagarjuna was a eminent personality in the court of Kanishka. कोई पूछे कि किसके कोर्ट में काम करते थे ये, तो ये करते थे कनिष्क के कोर्ट में काम करते थे। हुएन सांग ने तो ये भी कहा है कि अगर चार ग्रेट गाइडिंग पावर की बात करें तो उनमें से कौन थे, एक नागार्जुना थे। नागार्जुना थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की बात करते हैं अपनी माध्यमिक कारिका में, इसीलिए इन्हें इंडिया का आइंस्टीन भी कहा जाता है। According to Chinese mythology Nagarjuna travel to China and preach Buddhism. तो चाइनीज मिथोलॉजी के अकॉर्डिंग जो नागार्जुन थे वो चाइना भी गए थे बुद्धिज्म को प्रीच करने के लिए। मैत्रेय कौन है, तो वो फ्यूचर बुद्धा के लिए बताया गया। जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है उसमें कहा गया है कि जब फ्यूचर बुद्धा का जन्म होगा, वो आएंगे, तो वो उन्हें मैत्रेय के नाम से जाना जाएगा। पद्म पानी और लोटस बियरर, ये बहुत ही मोस्ट कॉमन एपिथेट है किसका, अवलोक, अवलोक, सॉरी, अवलोकितेश्वरा, ठीक है ना, Avalokiteshvara. The Bodhisattva of infinite compassion. This superbly model sculpture stands in a three bhag और ट्रिबेंट पोज। बोधिसत्वा कौन होते थे, तो ये एक ऐसे लिविंग बीइंग है, ठीक है ना, इंसान ही है, who inspire to enlightened and carry out the altruistic, uh, practices. क्योंकि मतलब ये ऐसे लोग हैं जो दूसरों को प्रेरित करते हैं एनलाइटमेंट के लिए और उनको एक सही राह दिखाते हैं। The Bodhisattva ideal is central to the Mahayana Buddhist tradition. और ये जो बोधिसत्वा का जो ट्रेडिशन है ना, ये सिर्फ महायान वाले फॉलो करते हैं, हीनयान वाले फॉलो नहीं करते, तो ये भी ध्यान रखना आप, ठीक है, कि बोधिसत्वा जो है उसे कौन फॉलो करता है, तो महायान बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में वो बात, हीनयान में नहीं है। In order to preach the doctrine of Buddhism, Mahatma Buddha, the Buddhist compiled a new type of literature. अब यहाँ पर देखो, बुद्धिज्म को प्रीच करने के लिए यहाँ पर कुछ नई लिटरेचर्स को लाया गया, जिसमें कि त्रिपिटक कहा गया जिसे, और ये तीन कैटेगरी में डिवाइड की गई। एक है सुत्त पिटक, दूसरा है विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक की बात करें तो ये बताता है बुद्ध की टीचिंग्स के बारे में, उनकी कही हुई बातों के बारे में। विनय पिटक क्या करता है, ये रूल्स के बारे में बताता है कि अगर आप किसी भी, अ, जो बुद्ध संघ के अगर आप मेंबर बनते हो या आप उससे जुड़ते हो तो आपके किस को किन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। अभिधम्म पिटक ये रिप्रेजेंट करता है फिलोसफिकल एक्सपोजिशन ऑफ धम्म। अभिधम्म पिटक के अंदर सेवन और बुक्स आती हैं जिनका नाम है यमका, पट्ठान, कथावस्तु, पुगला, अ, पनौती एंड धातु कथा, विभांगा एंड धम्म संगनी। देखिए, और किसी को भी प्रोनाउंस करने में मुझे पता है गलत, कुछ तो गलत बोल रही हूँ मैं यहाँ पर, तो इसलिए प्लीज़ आप इनके वर्ड्स पे ध्यान देना और कोशिश करना कि आप खुद से इनको बोलो, और है ना एक बार दो तीन बार आप इन्हें देखोगे ना तो आपके थोड़ा सा ना आपको याद रहेगा कि ये हमने कुछ वहाँ पर पढ़ा था ऐसे।
The religious text of Buddhist in which the stories of the previous birth of Gautam Buddha are compiled. देखिए जातक क्या थी, तो ये जातक कुछ और नहीं बल्कि जो गौतम बुद्ध की पिछले जन्म की जो बर्थ स्टोरीज थी उन्हीं के बारे को पूरा कंपाइल करके यहाँ इसके अंदर बना दिया। और ये सारी पाली लैंग्वेज में लिखी हुई हैं, ठीक है। बौद्ध धर्म में ज़्यादातर जो है वो पाली लैंग्वेज का यूज़ होता था। भूमि स्पर्श मुद्रा, जिसमें बुद्ध हमें हमेशा बैठे हुए दिखते हैं, तो ये उसी के बारे में है कि इन भूमि स्पर्श मुद्रा Buddhism is seen seated with his right hand at the pendant over the right knee reaching toward the ground, है ना। पता है ना, मैं एक हाथ को अपने अपने ऐसे घुटने पर रख के और उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकाए रखते हैं। The left hand can be with the palm up, right is left, और दूसरा हाथ उनकी लैप में रखा होता है। This gesture represent the moment of the Buddha's awakening as he claim the earth as a witness of his enlightenment. और माना जाता है कि वो अपनी खुद की अवेकनिंग के लिए यहाँ पर जो अर्थ है वो मतलब उसको क्लेम कर रहे हैं कि मतलब अपने एनलाइटमेंट के लिए, ठीक है। It believed that the demon Mara tried to frighten him with the armies of demon. ऐसा कहा जाता है कि मतलब उन जो डिमॉन मारा है उन्होंने उन्हें परेशान करने के लिए एक, अ, डिमॉन्स की आर्मी लेकर आए थे उनको हराने के लिए, लेकिन यहाँ पर हुआ क्या था, उल्टे जब मारा थे वही हार गए थे। During the Buddhist period some of the most important centres of learning, तो वो कौन से इंपॉर्टेंट सेंटर थे, जैसे कि नालंदा हो गया, विक्रमशिला हो गया, वल्लभी हो गया, तो बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर थे ये बुद्धिज्म की लर्निंग के लिए। ये जो सेंटर्स थे यहाँ तक कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे ये, ठीक है, कि बाहर विदेशों से भी बच्चे यहाँ पढ़ने के लिए आते थे, जैसे कि चाइना, तिब्बत और जो दूसरी कंट्रीज थी साउथ ईस्ट एशिया, वहाँ से आते थे। कुछ सेंटर है जैसे कि तक्षशिला और नालंदा, यहाँ पर इनको यूनिवर्सिटीज़ बोला जाता था। Nalanda was the main centre for the education for the Mahayana Buddhism. Nalanda था वो मेन सेंटर था एजुकेशन के लिए, किसमें, महायान बुद्धिज्म के लिए। वहीं अगर वल्लभी की बात करें तो वल्लभी किसके लिए था, तो हीनयान बुद्धिज्म के लिए था। आगे चल के देखते हैं हम विक्रमशिला महावीर को किसने स्टैब्लिश किया था, तो ये स्टैब्लिश किया था पाला किंग, ठीक है ना। विक्रमशिला को किसने किया था, जो पाल किंग थे धर्मपाल, उन्होंने स्टैब्लिश किया था। यहाँ पर इन्होंने टेम्पल्स और मोनास्ट्रीज वगैरह भी बनवाई थी। जो यूनिवर्सिटी थी Nalanda came into existence during the Gupta period. बाद में जो, जो नालंदा यूनिवर्सिटी थी उसको किसने यहाँ पर एग्जिस्टेंस में लेकर आए थे, तो वो था Gupta period. Okay, initially Kumar Gupta first donated to Nalanda Buddhist viharas, ठीक है। जो कुमार गुप्ता थे शुरुआत में ये जो नालंदा बुद्धिस्ट विहार है उनको ये बहुत ज़्यादा डोनेशन देते थे। उसके बाद फिर बुद्ध गुप्ता देते थे, फिर तथागुप्त, नवा नालंदा और बालादित्य, ये सब वो लोग थे जो गुप्ता डायनेस्टी से बिलोंग करते थे और ये सबके सब क्या करते थे, अच्छा खासा डोनेशन देते थे जो विहार वगैरह उनको। Nav Nalanda Mahavihara is the modern centre of Buddhist study which was establish by the Bihar government. बाद में हम सबको पता है कि जब नालंदा को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था उसके बहुत टाइम बाद जो बिहार की जो गवर्नमेंट है उसने वापस से जो नालंदा यूनिवर्सिटी है उसको वापस से सही कर कर उसको वापस से ओपन किया था और उसको क्या बोला गया, नव नालंदा बोला गया। और ये बिहार गवर्नमेंट ने शुरू करा था 1951 में। उदंतपुरी को, जिसे हम उड़नपुरा भी बोलते हैं, was a prominent education centre of ancient time. तो ये भी एशियन टाइम का एक बहुत ही पुराना एजुकेशन सेंटर था। It was initiated in Magadh, now Bihar, ठीक है। तो ये मगध में जो भी प्रेजेंट आपका बिहार में है। ये से भी स्टैब्लिश किसने किया था, तो ये पाल किंग ने किया था, गोपाल, ठीक है ना, गोपाल फर्स्ट ने किया था जो पाल किंग थे, उदंतपुरी।
चैत्य का देखो मतलब क्या होता है, चैत्य का मतलब है चिता। Samadhi were built on the ground after the burial of dead body, they were initially called the chaitya और स्तूप। देखो जब डेड बॉडी को कहीं पर दबा दिया जाता है तो उसके बाद जो उसका ऊपर का जो पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं समाधि बोलते हैं उसको हम। तो इनिशियली इनको चैत्या बोलते थे या फिर क्या बोलते थे, स्तूप बोलते थे। इन समाधियों में होता क्या था कि जो भी वहाँ पर कोई ग्रेट मैन है उसका कोई भी सामान वहाँ पर है, है ना, उसको वहाँ उसके साथ, अ, दफन किया हुआ है। Chaitya become a centre of worship, और फिर उसको वो क्या बना लिया करते थे, सेंटर ऑफ वर्शिप बना लिया करते थे, उसकी पूजा करते थे। The house built near monasteries और चैत्य गृह वर कॉल्ड द विहार। और उस चैत्य के आसपास जो भी घर बने होते थे, जो भी मोनास्ट्री मठ वगैरह बने होते थे, उसको बोलते थे विहार। जो वर्ड स्तूप है, पहली बार उसका यू-, जो जिक्र है, जो यूज़ हुआ था वो हुआ था ऋग्वेद में। जो ऋग्वेद टेक्स्ट है उसमें स्तूप का मतलब है ट्री स्टेम। ऋग्वेद रेफर करता है स्तूप को raised by the king Varun above the forest in a place having no foundation. Anything that is raised on the ground like heap, के मतलब ज़मीन के ऊपर कुछ भी अगर कोई ढेर लग जाता है तो उसे हम स्तूप बोल देते हैं। तो जो स्तूप है बोध गया में वो कुछ और नहीं है, is related to the enlightenment of the Buddha, है ना, वो बुद्धा के इनलाइटमेंट से जुड़ा हुआ है। Sanchi Stupa is not related to any episode of Buddha's life. देखिए सांची स्तूप से बुद्धा की लाइफ का कोई भी, अ, इवेंट नहीं जुड़ा हुआ है। In this stupa the remains of Buddha और द चीफ डिसिपल। इस स्तूप के अंदर बुद्धा और उनके जो चीफ डिसिपल्स हैं, उनके जो रिमेन्स हैं, है ना, उनका कुछ भी जो, अ, उनका सामान है सिर्फ वो रखा हुआ है। So they become the main centre of devotion and worship of the Buddhist. तो इसीलिए वहाँ पर, अ, वो एक मेन सेंटर बन गया किसका, डिवोशन का और वर्शिप करने का, क्योंकि वहाँ पर उन लोगों का जो बुद्धा है और उनके जो डिसिपल्स हैं उनका सामान रखा हुआ है। स्तूप चार टाइप्स के होते हैं, जैसे शार-, अ, शारीरिक स्तूप, ठीक है ना, परिभौविक स्तूप, अ, सॉरी स्तूप एंड द उद्देशिका एंड द पूजार्थ, जहाँ पर पूजा की जाती है। गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है। जो बुक है इनकी लाइट ऑफ एशिया, जो गौतम बुद्ध की लाइफ पर लिखी हुई है, उसे किसने लिखा है, तो ये एडविन आर्नोल्ड ने लिखा है। महापरिनिर्वाण टेम्पल की बात करें तो ये कहाँ पर है, तो जो महापरिनिर्वाण टेम्पल है ये है आपका कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश में, ठीक है। जो स्टैचू है लॉर्ड बुद्धा का टेम्पल में was obtained by the excavation in 1876। तो यहाँ पर परिनिर्वाण टेम्पल के अंदर जो स्टैचू है लॉर्ड बुद्धा का वो कब मिला था, तो वो मिला था 1876 में, जब यहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ था। ये जो स्टैचू है ये 6.10 मीटर हाई है, 6.10 मीटर्स हाई है इस टेम्पल में, and is placed as a lying pose. This idol reflect the period when the Lord Buddha at the age of 80 left his earthly body and become free from the bondage of the death. तो जब आप इस स्टैचू को देखोगे तो ये इसे देख के ऐसा लगता है कि जब वो उनकी उम्र 80 साल की थी और वो अपनी जो बॉडी है मतलब वो यहाँ से मतलब फ्री हो चुके थे, ठीक है, परिनिर्वाण वाला जो उनका टाइम है। The difference between the Hinayana और महायान। अब हम देखते हैं जो हीनयान और महायान है उन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। देखो जो महायान है उसको बोलते हैं ग्रेट व्हीकल, जो हीनयान है उसको बोलते हैं लेसर व्हीकल। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि देखो महायान को फॉलो करने वाले बहुत लोग, लोग हैं, क्योंकि अब जो हीनयान में जो भी, अ, थॉट्स हैं, जो भी उसकी आइडियोलॉजी है, वो बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं ऐसी है कि वो ईजिली ना किसी के बस की है नहीं फॉलो करनी। और महायान ऐसा है कि हमें, हम, हम ना तो ज़्यादा कोई वैसा आसान काम की तरफ जा रहे हैं, ना कोई बहुत मुश्किल काम, काम की तरफ जा रहे हैं, हम एक बीच का रास्ता निकालते हैं, तो वो ये महायान वाला वही है। तो इसको फॉलो करने वाले ज़्यादा लोग हैं। Buddha is considered as God. Mahayana में जो बुद्ध हैं उनको भगवान की तरह माना जाता है। वहीं जो हीनयान में है वो महात्मा बुद्ध को एक ग्रेट मैन की तरह देखते हैं। महायान वालों का बिलीव है सोल में भी, आत्मा में भी और पुनर्जन्म में भी। वहीं हीनयान की बात करें तो there is a individualistic religion, according to this every person should get salvation through his own efforts, है ना, अगर हर किसी को मोक्ष मिलेगा अपने खुद के एफर्ट्स के बाद। It emphasize on the philanthropy and service. Its objective that is the welfare of all mankind, and it does not believe in idol worship and devotion. These principles are simple and accessible and in this importance given to the common devotees along with the monk. जबकि इसमें क्या बोलते हैं, its aim to attain arhat, it major sect Vaibhashika and the Svatantrika. ये मेजर सेक्ट याद रख लेना हीनयान के, वैभाषिका और Svatantrika. It's a way of worship is strict and follow the monk life. यहाँ पर आप एक कॉमन मैन की तरह, महायान के अंदर आप एक कॉमन मैन की तरह शादी वगैरह करके अपनी फैमिली के साथ रह के भी इस, अ, ये महायान बुद्धिज़्म को फॉलो कर सकते हो, लेकिन हीनयान के लिए आपको बिल्कुल एक मॉन्क वाली लाइफ को जीना पड़ेगा। तो इसलिए ज़्यादा लोग इसके अंदर हैं, इसके अंदर बहुत कम लोग हैं। ठीक है, तो ये था हमारा महायान और Hinayana. Its idol is Bodhisattva, its major sect are Shunyavada and Vigyan. And, uh, तो ये और कुछ बात चीज़ें दे रखी हैं कि ये डील किसके साथ करता था, बोधिसत्व के साथ डील वगैरह करता है ये। यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे थे ऊपर, हाँ तो डिफरेंस बता रखे हैं। Buddhist text and their author, तो ये कुछ बुद्धिस्ट टेक्स्ट है और ये उनके ऑथर हैं। द मिलिंद पानो किसने लिखा था, तो ये नागसेन ने लिखा है। जो, अ, ये बुद्ध चरित्र और सुंदरानंद सारिपुत्र प्रकरण ये अश्वघोष ने लिखे हैं। माध्यमिक कारिका ये मैंने आपको बताया था, ये नागार्जुन। विश्व, अ, विशुद्धिमग्गा, ठीक है ना, ये बुद्ध घोष ने, और अभिधम्म कोश ये वसुबंधु ने, ठीक है, अभिधम्म कोश वसुबंधु। अब बात करते हैं हम क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन इससे पहले कि मैं शुरू करूँ ये एमसीक्यू वाला पार्ट, प्लीज़ आप वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, ठीक है, भले ही मुझे दिखाई नहीं दे रहा लेकिन मुझे लग रहा है कि आप सबने लाइक ज़रूर कर दिया होगा। तो चलिए अब अपने एमसीक्यू वाले पार्ट को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, when was Gautam Buddha born? तो इनका जन्म कब हुआ था गौतम बुद्ध का? तो 563 बीसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए के साथ हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। Gautam Buddha was known as Siddhartha, was born in 563 BC in Shakya Kshatriya family in Lumbini near Kapilvastu, Nepal. His father name was Shuddhodana, who was the chief of the Shakya clan. His mother was Maya Devi, who was from the Koliyan clan. At the age of 29, he left his home on his horse Kantak and accompanied by Channa, and this was called the Mahabhinishkaram. ठीक है, तो ये चन्ना के साथ जो उनके घोड़े वगैरह को चलाते थे उनके साथ आए थे। And he died at the age of 80 years in 483 BC at Kushinagar, the first capital of city Malla, which is known as the Mahaparinirvan. Which of the following event of the Buddha's life is known as the Mahabhinishkaram? तो जब अपने ये घर छोड़ते हैं उसी को बोलते हैं महाभिनिष्क्रम, ठीक है ना।
Gautam Buddha's mother was from which clan? तो गौतम बुद्धा की जो मदर थी वो बिलोंग करती थी option number D Koliyan clan से, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। Gautam Buddha was born at, अभी हमने पढ़ा था लुम्बिनी में, option number B. Which of these is another name of Buddha? तो बुद्ध का इनमें से दूसरा नाम क्या था हमें बताना है, तो क्या था इनमें से दूसरा नाम? कोई भी नहीं है, ठीक है। तो पार्थ और गुडुकेश ये हमने पढ़ा था महाभारत में, ठीक है। महाभारत में जो अर्जुन होते हैं उनको कहा जाता है पार्थ या फिर गुडुकेश के नाम से। वही हम बात करें मिहिर और परचना, तो ये भी बुद्ध के नाम नहीं थे यहाँ पर, इसलिए ऑप्शन नंबर ई के साथ हम जाएंगे। Okay, from which inscription of the following dynasty Lumbini was known as the Buddha birth place? तो हमें किस इंस्क्रिप्शन से पता चलता है, किस डायनेस्टी के इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि जो बुद्धा का बर्थ प्लेस है वो लुम्बिनी था? तो ये हमें पता चलता है मौर्यन के इंस्क्रिप्शन से। जो मौर्यन का इंस्क्रिप्शन, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। From the Mauryan dynasty emperor Ashok Rummindei pillar inscription is known that the Lumbini is the birth place of Gautam Buddha. According to this inscription, King Ashok came here in the 20th year of the coronation and worshipped the place where Shakyamuni was born. In addition, he also exempted Lumbini from the tax. It was the birthplace of Gautam Buddha. Which one of the following inscription of Ashok confirmed the tradition that Gautam Buddha was born in Lumbini? अभी हम पढ़ के आए हैं तो वो कौन सा था? वो था option number D, Rummindei pillar inscription, जिससे हमें पता चलता है कि इनका जो जन्म है वो लुम्बिनी में हुआ है। The inscription of which one of the following king give the information that the Shakyamuni Buddha was born in Lumbini? तो बार बार पढ़ रहे हैं हम, अशोक का पिलर था तो अशोक ही होंगे, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे। Where did Mahatma Buddha Mahaparinirvan take place? तो कहाँ पर हुआ था इनका महापरिनिर्वाण? तो कुशीनगर में हुआ था। ओके, तो Mahatma Buddha delivered his first sermon at the site of Deer Park at Sarnath. Later he moved toward the Kosal, Kapilvastu, Vaishali, Rajgriha to propagate the teaching of Buddhism. The king of Kosal, Prasenajit, with his entire family adopted discipleship of Buddha. During his campaign, he reached Pava, the capital of Mallas. At Pava, Buddha stayed in the mango grove of Chand, the blacksmith. There Chand provided him a large amount of Shukramadev, which resulted in the sickness with the flow of blood and violent deadly pain. But Buddha reached Kushinara. Here he abandoned his body in 483 BC at the age of 80 years. It is also known as Mahaparinirvan. Okay. Buddha attained Mahaparinirvan in the Republic of, तो किस रिपब्लिक में? ऑप्शन नंबर ए मल्ला, ठीक है। Gautam Buddha attained Mahaparinirvan in the kingdom of, तो ऑप्शन नंबर सी, वही हम बार बार जो पढ़ते आ रहे हैं, कुछ और नहीं है। Question number 12, Gautam Buddha attain nirvana at which place? तो कहाँ पर इनका हुआ था? तो यहाँ पर हमारा कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। महापरिनिर्वाण टेम्पल इज लोकेटेड एट, तो कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ए कुशीनगर में, ठीक है, क्योंकि यहीं पर इनका महापरिनिर्वाण हुआ था। तो Mahaparinirvana temple is situated in Kushinagar district of Uttar Pradesh. It is famous statue of Buddha, और यहाँ पर बहुत ही फेमस स्टैचू है बुद्ध का। The image was unearthed during the excavation in 1876. Carved out Chunar sandstone, the statue represent the dying Buddha reclining on his right side.
Which of the following kingdom were associated with the life of Buddha? तो इसमें पूछा गया है कि इनकी लाइफ से जुड़े हुए कौन से किंगडम है, तो वो हमें बताना है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर है वो सही होगा कौशल, और दूसरा है यहाँ पर मगध। तो यहाँ पर इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएंगे, कौशल और मगध हैं जो इनकी लाइफ से जुड़े हुए हैं। तो from the given kingdom Gautam Buddha was associated with Kosal and Magadh. He visited these two kingdoms to propagate his teaching, क्योंकि ये दोनों ही जगह पर गए थे अपने टीचिंग्स को प्रोपोगेट करने के लिए, कौशल और Magadh. Who was the last person to get enlightenment from the Gautam Buddha? तो कौन से थे वो? तो वो थे ऑप्शन नंबर डी सुभद्रा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे, वो उनके लास्ट डिसिपल थे। Gautam Buddha, sorry, who was the last person to get enlightenment from the Gautam Buddha? तो जो सुभद्रा थे वो लास्ट पर्सन थे जिन्हें इनलाइटमेंट हुआ था किसके थ्रू? गौतम बुद्ध के थ्रू। तो Gautam Buddha in the last year went to his disciple name Chund at Pava, where he suffered food poisoning after eating pork offered by Chund, and then he went to Kushinagar where he gave his last sermon to Subhadda and finally attained the Mahaparinirvan at Kushinagar. Who amongst the following was the last person converted by the Buddha? तो ये भी सुभद्रा ही होगा, हमने ऊपर पढ़ा, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे। The ruler of Swarna Bhumi who founded a Buddhist monastery at Nalanda and requesting Devapala through his ambassador to grant 5 villages for his maintenance was. तो ये कौन थे? तो ये थे बालपुत्र देव, ठीक है, बालपुत्र देव ये रूलर थे स्वर्ण भूमि के, और यहाँ पर इन्होंने ये चाहते थे कि ये जो नालंदा है उसमें कोई मोनास्ट्री बनाए, तो इसके लिए इन्होंने जो देवपाल थे, है ना, उनके पास रिक्वेस्ट भेजी अपने एम्बेसडर के थ्रू कि इसके लिए वो उन्हें क्या करे, जो देवपाल है वो उन्हें 5 गांव दे दे और वैसे जो भी ग्रांट मिलता है, क्योंकि भाई यहाँ पर अगर ये कुछ भी बनाते हैं मोनास्ट्री वगैरह तो उसको मैनेज करने के लिए पैसे वगैरह तो चाहिए उसकी मेंटेनेंस के लिए। तो ये स्वर्ण भूमि के रूलर कौन थे? तो ये थे बालपुत्र देव। और फाउंडेड बुद्धिस्ट मोनास्ट्री, जिन्होंने नालंदा में एक बुद्धिस्ट मोनास्ट्री को बनाया था और रिक्वेस्ट की थी देवपाल से कि वो क्या करे, 5 गाँवों का जो ग्रांट है वो इनको दे जिससे कि वो उसे मेंटेन कर पाए। Where did Buddha reside during his during the last rainy season of his life? तो ये कहाँ पर इन्होंने जो अपना आखिरी जो लास्ट रेनी सीजन था वो कहाँ पर बिताया था? वो था वैशाली। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। Buddha resided in Vaishali during the last rainy season of his life. Actually Buddha reach Beluva which was in the suburb of Vaishali to spend his time during rainy season at the age of 80 years with 2 disciples, one of them popularly known as the Ananda. Which one of the following describe best the concept of nirvana in Buddhism? तो यहाँ पर बताना है कि which one of the following describe the best concept of nirvana in Buddhism. तो सबसे क्या जो निर्वाण है उसका जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए के साथ हम जाएंगे, the extinction of the flame of desire, है ना, कि अपने साथ जो डिजायर्स आप उनको खत्म कर दीजिए, उसके बाद दुखों का कोई कारण बचेगा ही नहीं आपके पास। Okay, who was Alara Kalama? तो हमने बताया था ना ये इनके पहले गुरु थे, टीचर थे ये, किसके? बुद्ध के। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Alar Kalama was one of the best and the well-known religious teacher. Ascetic Buddha went to study under him. He stayed and learned many things, including meditation. He worked hard and eventually equaled his teacher in learning. Finally, Alar Kalama could not teach Buddha anymore and he said, You are the same as I am now. There is no difference between us. Stay here and take my place and teach my students with me. Alar Kalama was an acharya of Sankhya philosophy and was renowned for his spiritual strength. At which place did Mahatma Buddha give his, his first Dharma Chakra Parivartan? तो कहाँ पर दिया था? तो वो था सारनाथ। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाएंगे। After his enlightenment in Bodh Gaya, Buddha went to the Sarnath where he delivered his first sermon which is known in Pali as the Dharma Chakra Parivartan और धर्म चक्र परिवर्तन। ठीक है, Sarnath is one of the four holy places associated with the life of Buddha. Other three important places related to Buddhism are Lumbini, birth place of Buddha, second है बोध गया जहाँ पर उनका एनलाइटमेंट हुआ था, थर्ड है कुशीनगर जहाँ पर उनकी डेथ हुई थी। Where did Buddha preach his first sermon? तो अभी पढ़ा है कहाँ पर दिया था अपना पहला उपदेश? तो सारनाथ में दिया था। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। Who gave the first sermon in Sarnath? किसने दिया था अपना पहला सरमन? तो महात्मा बुद्ध ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। Gautam Buddha gave his first sermon at, फिर, फिर से वापस वही को तो सारनाथ में दिया था। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। In Buddhist text Dharma Chakra Parivartan is known as, तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट में धर्म चक्र परिवर्तन है उसे क्या कहा गया है? तो वो है आपका फर्स्ट सरमन एट सारनाथ। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। धर्म चक्र परिवर्तन वाज परफॉर्म्ड एट, कहाँ पर हुआ था? वही फिर से सारनाथ, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Gautam Buddha gave the maximum sermon कहाँ दिए थे इन्होंने? तो मैक्सिमम सर्मन जो उपदेश है वो दिए थे श्रावस्ती में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। श्रावस्ती में गौतम बुद्ध ने सबसे ज़्यादा सरमन दिए थे। Most of the disciples of Gautam Buddha were from the Kosal region. He delivered his maximum sermons at Shravasti, the capital of Kosal. ठीक है। Which philosophy accept three Ratan? तो ये थ्री रतन है, ये किसका कॉन्सेप्ट है, किसकी फिलॉसफी है? तो ये बुद्धिज्म की। और ये तीन जो थ्री जो ज्वेल्स बोला गया है बुद्ध फिलॉसफी का, वो कौन कौन से है? तो बुद्ध, धम्म और संघ। Where does three Ratan means in Buddhism? तो अभी हमने ऊपर पढ़ा तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जरा सही हो जाएगा, बुद्ध, धम्म और संघ। Buddha, Dhamma, Sangha are the three jewels of the Buddhism. After the death of Buddha, his teaching were collected in three parts of known as the three Pitaka, and the three Pitaks are the Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka, Abhidhamma Pitaka. Buddha had visited Kosambi during the region of, तो बुद्ध किसके टाइम पर कौशाम्बी गए थे? तो वो था उदयन का टाइम, ठीक है ना, जो उदयन थे उनके टाइम पे। Mahatma, Mahatma Buddha visited Kaushambi during the reign of king Udayan. It was his ninth resting place. Under the influence of Pindola Bharadwaj, Udayan turned to Buddhism and donated Ghoshit Ram Vihara to Bhikshu Sangh. ठीक है, तो किसके इन्फ्लुएंस में आके उदयन ने ये किया था? तो वो कहता है Pindola Bharadwaj. First Buddhist conference after the death of Buddha was presided over by, तो ये किसने किया था? महाकश्यप ने किया था, क्योंकि उस साल जो, अ, गौतम बुद्ध थे उनकी डेथ हो गई थी, उस साल ही पहली काउंसिल हुई थी जिसकी जो अध्यक्षता थी वो महाकश्यप ने की थी।
The first Buddhist council was held soon after the Mahaparinirvan of the Buddha under the patronage of King Ajatashatru. और किंग कौन थे? अजातशत्रु थे और मॉन्क थे महाकश्यप। ये कहाँ पर हुई थी? तो राजगृह में हुई थी। ये सप्तपर्णी जो केव है वहाँ पर हुई थी। पूछा जा सकता है केव से भी कि केव कहाँ पर है या फिर ये राजगृह के पास कौन सी केव है, इस तरह से पूछा जा सकता है। The idea was to preserve Buddha's teaching and rules for disciples. Anand, one of the great disciple of Buddha, and recited Sutta and Upali, another disciple, recite recited Vinaya and the Abhidhamma Pitaka was also included. Who among the following conducted the first Buddhist council? किसने कंडक्ट कराई थी? तो महाकश्यप ने, ऑप्शन नंबर बी जो हमने ऊपर भी पढ़ी है अभी। सप्तपर्णी केव कहाँ पर है वही मैंने आपको बताया, ऐसे ही पूछा जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ आप जाएंगे, राजगृह। Who among the following presided over the Buddhist council held during the reign of Kanishka at Kashmir? तो इस टाइम पर कौन थे? तो इस टाइम पर अध्यक्षता करी थी वसुमित्रा ने, ठीक है, और वाइस प्रेसिडेंट थे अश्वघोष। और ये किसके टाइम पर हुई है? कनिष्क के टाइम पे हुई है, जो कुषाण किंग से थे। और the council distinctly divided Buddhism sects into two sects, ठीक है ना, तो महायान और हीनयान में इन्होंने बुद्धिज्म को यहाँ पर डिवाइड कर दिया था। Which of the following ruler convened the fourth Buddhist council in Kashmir? तो कौन थे रूलर? तो रूलर थे अशोक, वो सॉरी कनिष्क, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ आप जाएंगे कनिष्क के टाइम पे। Mahayana sect and Buddhism emerge during the reign of, तो महायान सेक्ट किसके टाइम पे आया था? तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल थी और उस टाइम पे कौन थे? तो कनिष्क। अब Buddhist council during the reign of Kanishka was held at, तो कहाँ पर हुई थी? कश्मीर में, ऑप्शन नंबर सी के साथ आप यहाँ पर जाएंगे। The fourth Buddhist council was held in Kashmir during the reign of which king? तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी कश्मीर में वो किसके टाइम पे हुई थी? तो ये भी आपका कनिष्क, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। The fourth Buddhist council was held during the reign of, जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल है वो किसके टाइम पे, फिर से वही क्वेश्चन है आपका, तो Kanishka. Fourth Buddhist council were held in which of the following places, arrange them in a chronological by using the code, uh, code given below. तो देखो पहली कहाँ पर हुई थी? राजगिरह में हुई थी। दूसरी कहाँ पर हुई थी? तो वैशाली में हुई थी। तीसरी वो थी वो पाटलिपुत्रा और फिर कुंडलवन। तो 2143, ठीक है, 2143 ऑप्शन नंबर डी के साथ आप चले जाएंगे। इसे पढ़ लेते हैं। First Buddhist council was held soon after the death of Buddha under the patronage of king Ajatashatru with the monk Mahakashyap, ठीक है। तो पहली जो हुई थी वो महाकश्यप ने उसके प्रेसिडेंट थे और उस टाइम पे रूलर थे अजातशत्रु। कहाँ पर हुई थी? राजगृह में, सप्त, जो सप्तपर्णी केव है वहाँ पर। सेकेंड काउंसिल की बात करें तो ये काल अशोक के टाइम पे हुई थी और ये बुद्ध की डेथ के पूरे 100 साल बाद हुई थी, वैशाली में हुई थी और उसको प्रेसाइड किया था किसने? सबकामी ने। थर्ड काउंसिल हुई थी अशोक के टाइम पे पाटलिपुत्र में और फोर्थ काउंसिल हुई थी कश्मीर में कनिष्क के टाइम पे। Okay, second Buddhist council was held at which place? तो वैशाली, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। Where was the third Buddhist council held? तो थर्ड कहाँ पर हुई थी? तो पाटलिपुत्र में हुई थी, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, option number D. First Buddhist council was held during the reign of, तो किसके टाइम पे हुई थी ये? तो ये हुई थी अजातशत्रु के टाइम में, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा।
44 the first Buddhist council was held in which of the following city? तो बार बार पढ़ रहे हैं, राजगीर में हुई थी। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल को किसने ऑर्गेनाइज किया था? तो option number B Kalashoka. Fourth events of Buddha's life and they are by related four places mention below. तो ये चार जगह दी हुई हैं और ये बता रखा है ये कहाँ पर क्या हुआ था, तो वो बताना है। देखिए तो बर्थ कहाँ पर हुआ था, सॉरी बर्थ कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर ये, ये आपका थर्ड से मैच हो जाएगा। एनलाइटमेंट कहाँ हुआ था? तो बोध गया में हुआ था। फर्स्ट प्रीचिंग कहाँ थी? तो सारनाथ में दी थी और डेथ हुई थी कुशीनगर में, तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। Mahatma Buddha was born in 563 BC in Lumbini near Kapilvastu, Nepal. He got enlightenment at Bodh Gaya. Bodh Gaya gave his first sermon at Sarnath Rishipattan called Dharma Chakra Parivartan and died in Kushinagar called Mahaparinirvan. Question number 47 है, which event of Buddha's life is represented by wheel with deer in Indian art? तो किससे बुद्धा की लाइफ में कौन सा ऐसा इवेंट था जिसे हम व्हील से रिप्रेजेंट करते हैं? तो वो उसकी उनकी फर्स्ट प्रीचिंग थी जिसे बोला जाता है धर्म चक्र परिवर्तन भी बोला जाता है। ये भी आपको मैच करना है। तो बर्थ के लिए कौन सा सिंबल यूज़ किया जाता है? तो बर्थ के लिए यूज़ किया जाता है लोटस, ठीक है। जो फर्स्ट सरमन था उसके लिए धर्म चक्र, एनलाइटमेंट के लिए बोधि ट्री, क्योंकि बोधि ट्री के नीचे, अ, पीपल के पेड़ के नीचे बैठ के इनका एनलाइटमेंट हुआ था, और ग्रेट डिपार्चर के लिए हॉर्स। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। Karmapa Lama belong to which of the following sect of Tibetan Buddhism? तो ये पूछा गया है कि जो कर्म, कर्मापा लामा है वो, अ, तिब्बतन बुद्धिज्म के किस सेक्ट से बिलोंग करते हैं? तो वो है कांगयुपा, ठीक है, किससे? कांगयुपा। तो Karmapa Lama belong to Kagyupa sect of Tibetan Buddhism. Which of the following statement is are correct about Lord, uh, Lord Buddha? तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था तो बिल्कुल सही है। उनका जो इनलाइटमेंट है बोध गया में तो ये भी सही है। वो वैदिक रिलीजन को नहीं मानते तो ये भी सही है। और चार नोबल ट्रूथ को उन्होंने प्रीच किया। तो ऑप्शन नंबर सारे ही सही हो जाएंगे यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे, 1 2 3 एंड 4। तो ये पूरा दिया हुआ है। Gautam Buddha the founder of Buddhism was born in 563 BC in Lumbini, now in Nepal, Shakya Kshatriya clan of Kapilvastu. He believed in the theory of karma, but discarded Ved, Vedic ritual. Instead, he believed in noble deeds, act in place of Vedic rituals. He has given four noble truths, often known as the Arya Satya. Life means suffering. The origin of suffering is attachment. The cessation of suffering is attainable, and there is a part to the cessation of the suffering. तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई थी। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे। Mahabodhi temple has been built at Bodh Gaya where? तो कहाँ पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है जहाँ पर उनका एनलाइटमेंट हुआ था। गौतम बुद्ध रिसीव्ड एनलाइटमेंट, ठीक है, गौतम बुद्ध रिसीव्ड एनलाइटमेंट, वहाँ महाबोधि टेम्पल को बनाया गया है। For full 6 year, Gautam Buddha sought a due solution to the suffering. Ultimate, he got enlightenment at the age of 35 years at Bodh Gaya under peepal tree on a Vaishakh Purnima night. Hence, he was called Buddha and Mahabodhi temple was built at this site.
Question number 52, the Bodhi Vriksh in Bodh Gaya belongs to which generation of its family? तो ये कौन सी जनरेशन से बिलोंग करता है? तो ये बिलोंग करता है आपकी फिफ्थ जनरेशन से। At present Bodhi Vriksh at the Mahabodhi temple is not the real one, है ना। जो अभी वहाँ पर जो ट्री है ना वो, वो असली नहीं है। उस असली वाले ट्री को तो जो शशांक था, जो किंग था शशांक, उसने पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया था, है ना। ऐसा हमें हुआनसांग जो एक चाइनीज ट्रैवलर है उनसे पता चलता है। लेकिन बाद में जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे उन्होंने उसी जगह पे एक और, अ, पीपल का पेड़ लगवाया था, तो उसी को हम, इसलिए हम उसे फिफ्थ जनरेशन का बोलते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर वही बताया हुआ है। अब ये एक हेरिटेज साइट बन चुकी है और इसके जो टूटे हुए पत्ते हैं आप सिर्फ उन्हीं को टच कर सकते हो, बाकी जो अगर कोई पेड़ पे जो लगे हुए हैं आप उनको टच या तोड़ नहीं सकते हो। Which of the following Buddhist sacred places is situated on the bank of river Niranjana? तो निरंजना रिवर पर कौन है? तो बोध गया, ठीक है। तो जहाँ पर उनका एनलाइटमेंट हुआ था वो किस नदी के किनारे है? तो Niranjana river. The teaching of Buddha are related to, तो वो किससे रिलेटेड है जो बुद्धा की टीचिंग है? तो वो है purity and holiness of conduct. तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। Question number 55, who among the following wanted to become the leader of Sangha even during the life time of Buddha? तो एक तो वो तो एक ही थे, उनके जो कजन थे देवदत्त, वही चाहते थे कि बुद्ध को हटा के मैं बन जाऊँ यहाँ का जो संघ है। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ हम जाएंगे। Which of the following did Gautam Buddha nominate for the leadership of Buddhist Sangha after his death? तो किसको यहाँ पर किया गया था? नन ऑफ द अबव। उनके बाद किसी को भी यहाँ पे लीडरशिप के लिए नहीं चुना गया था। Gautam Buddha did not appoint any successor, है ना, उन्होंने किसी को यहाँ पर अपॉइंट नहीं किया था कि मेरे जाने के बाद मेरा सक्सेसर ये रहेगा। The teaching of Buddha existing only in oral tradition, यहाँ पर जो बुद्ध की टीचिंग थी वो एक ओरल, जो ओरल ट्रेडिशन था उसी में वो फॉलो होती आ रही थी। The Sangha held a number of Buddhist council to reach consensus on a matter of Buddhist doctrine and practices. After the Mahaparinirvana of Lord Buddha, the first Buddhist council was held at. तो कहाँ पर हुई थी वो? मैंने बताया था ना कि जब फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी उसी साल जो लॉर्ड बुद्ध है उनकी डेथ हो गई थी। तो ये जो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल है ये हुई थी राजगीर में। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ आप जाएंगे, option A. The concept of eight fold path form the theme of, तो जो कॉन्सेप्ट है एट फोल्ड पाथ वो किस थीम पर है? तो वो है आपका धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। Which of the following is true about Gautam Buddha? तो इसमें से कौन सा सही है? ही बिलीव्स इन कर्मा, तो ये सही है। ही बिलीव्स इन रीबर्थ, तो ये भी सही है। अटेनिंग निर्वाण, तो ये भी सही है। Believe in the power of God, ये बिल्कुल सही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर 1 2 3 हमारे सही हो जाएंगे, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे, 1 2 and 3। Okay. Mahatma Buddha believed in the doctrines of karma. He used to believe in the concept of rebirth, attainment of nirvana, but did not believe in the existence of God and his power. Buddha believes in rebirth. Previous life of Buddha is recorded in Jataka. ठीक है। The entry of women as bhikshuni into the Buddhist Sangha was allowed by Gautam Buddha at. तो वो कब कहाँ पर किया था? तो वो किया था वैशाली में, ठीक है, जब उन्होंने जो महिलाएं हैं उनको भी एज अ भिक्षुनी अपने बुद्धिस्ट संघ में शामिल एंट्री करने के लिए हाँ बोल दिया था। किसकी रिक्वेस्ट पर बोला था? तो ये जो उनके डिसिपल थे आनंद, और पहली भिक्षुनी कौन थी जो उनके संघ में शामिल हुई थी? वो उनकी खुद की जो, अ, मदर थी जिन्होंने उनको पाला पोसा था, Mahaprajapati Gautami. Who is called as crypto Buddhist? किसे बोला जाता है क्रिप्टो बुद्धिस्ट? तो वो कहा जाता है शंकरा को। किसको कहा जाता है? शंकरा। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ हम जाएंगे Shankara.
Adi Shankaracharya was one of the greatest philosopher of Hinduism. Adi Shankaracharya is sometimes called a crypto-Buddhist by scholar because he challenged Buddhism and took away many of its concept and merged into a mainstream of Hinduism. क्योंकि ये वैसे तो चैलेंज करते थे बुद्धिज्म को, लेकिन इसके बाद भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट बुद्धिज्म के इन्होंने किसमें मर्ज कर दिए, हिंदुइज्म में। Buddhism lost his unique appeal after the external invasion on the Buddhist monastery. कहते हैं कि जो बुद्धिज्म की जो अपनी एक यूनिक अपील थी, है ना, जो उसकी अपनी खुद की यूनिक जो एक आइडियोलॉजी थी, वो पूरी तरह लॉस्ट होती चली गई जब बाहर से एक्सटर्नल इन्वेजन होने लग गए जो बुद्धिस्ट मोनास्ट्री है। Buddhism had to leave India and take refuge in Tibet, China and other South East Asian countries. What is Tripitaka? ठीक है, तो ये क्या है? तो ये कलेक्शन है बुद्ध के प्रीचिंग्स का, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। त्रिपिटक में हमें तीन पिटक के बारे में बताया है, जिसमें पहला है सुत्त पिटक, जिसमें टीचिंग्स है बुद्धा की, दूसरा है विनय पिटक कि अगर जब आपको बौद्ध संघ का हिस्सा बनना है तो उसमें क्या रूल्स आपको फॉलो करने हैं, और एक है अभिधम्म पिटक जो फिलोसफी के बारे में डील करता है बुद्धिज्म की। Tripitaka are the scared, uh, scared books of the, तो वो किसकी बुक्स हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही होगा, बुद्धिस्ट की। ठीक है, Tripitaka text are related to which religion, तो ये किससे जुड़ा हुआ? अभी मैंने पढ़ा था Buddhism, option number B. Tripitaka is associated with which of the following, तो किससे जुड़ा हुआ है? तो ये बुद्धिस्ट से जुड़ा हुआ है। Which of the following Buddhist text contain the rules of monastic life, तो रूल्स के बारे में कौन बताता है? तो वो बताता है विनय पिटक, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। Which of the following Buddhist literature contain the Buddha sermon on matter of ethics and doctrine, तो ये बताता है ऑप्शन नंबर डी सुत्त पिटक। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे, जो बुद्ध के सरमन बताता है on the matter of ethics and doctrines. Sutta Pitaka, which is also known as the Sutta Pitaka in Sanskrit, is extensive body of texting constituting the basic doctrinal section of the Buddhist canon. Sutta Pitaka is the book of discourses dealing with the ethical principle of Buddha's teaching. One of the part of Sutta Pitaka, known as the Digha Nikaya, is a collection of 34 long sutta including doctrinal exposition, legend and moral rules. आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 68 की। Yamaka belongs to which, sorry, Yamaka belong to the Buddhist Pitaka, तो ये किससे बिलोंग करता है? हमने पढ़ा था ना अभिधम्म के अंदर सेवन, uh, बुक्स है इंपॉर्टेंट, तो उन सेवन बुक्स में से ही एक ये है यमका। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। वही है, ये मैंने आपको ऊपर पढ़ा चुकी हूँ मैं। ठीक है, यहाँ पर ये रही, ये रहा अभिधम्म पिटक के अंदर जो सेवन बुक्स है, तो यमका है ना, ये पत्थना, कथावतु, ये सारी हैं। ठीक है, तो आप देख लेना ये। In ancient, uh, in ancient Indian Buddhist monastery, a ceremony called the Pavarana used to be held. It was, तो यहाँ पर ये पूरा दे रखा है ये, तो ये मैं आपको यहाँ से पढ़ाती हूँ। अ, तो इसका जो आंसर है वो होगा confession by monk of the offences committed during their stay in the monastery during the rainy season. तो ऑप्शन नंबर सी बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अ, असल में ये होता क्या है, एक तरह का ये फेस्टिवल है या इसे मनाते थे। During four, uh, month of the rainy season the disciple of the Buddha live in a Buddha Mahavihara. देखो जब चार महीने पूरी रेनी सीजन होता था ना, तो उस टाइम पे जो डिसिपल्स थे बुद्ध के वो बुद्ध विहार में या बुद्ध महाविहार में रहते थे। During this season they stop preaching their religion, और इस टाइम पे ये अपने रिलीजन को प्रीच करने में, जो उसे फैलाने में लगे हुए थे, उसे इन्हें बंद करना पड़ता था। After the rainy season they again start preaching. अब जैसे ही रेनी सीजन खत्म होता है ये अपने प्रीचिंग्स को वापस से स्टार्ट करते हैं और एक वेलकम सेरेमनी करते हैं। उस वेलकम सेरेमनी को ही क्या बोलते थे, पवराना। ठीक है ना, पवराना से बोलते थे।
In this ceremony the monk confess their offences and discuss future work plan. Okay, question number 70, Ashokaram monastery was situated at, तो ये कहाँ पर थी? तो ये पाटलिपुत्रा में थी। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। जो अशोकाराम जो, अ, वो थी मोनास्ट्री थी वो पाटलिपुत्र में थी, ठीक है। तो ये हमें जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है महावंशा उनसे पता चलता है कि जो मौर्यन रूलर थे अशोका, उन्होंने अशोकाराम बिहार में, अ, क्या बनवाई थी, मोनास्ट्री बनवाई थी, ठीक है। Where is the highest in the world Vishwa Shanti, uh, Shanti Stupa located in Bihar? तो वर्ल्ड का जो हाईएस्ट, ठीक है ना, अ, यहाँ पर विश्व शांति स्तूप है वो बिहार में है। तो बिहार में कहाँ पर है? तो वो है राजगीर में। कहाँ पर है? राजगीर में। विश्व शांति स्तूप लोकेटेड इन बिहार, तो बिहार में कहाँ पर है? राजगीर में। तो विश्व शांति स्तूप जिसे हम वर्ल्ड पीस पैगोडा भी बोलते हैं, ये ऑप्शन नंबर सी टिक कर लेना, वर्ल्ड पीस पैगोडा भी बोलते हैं। इसकी हाइट है 400 मीटर और ये सिचुएटेड है on the hills of Rajgir in Bihar. Is the highest Vishwa Shanti Stupa in the world. Okay, the giant Buddha statue of 80 feet at the Bodh Gaya was constructed by, तो ये जाइंट जो बुद्धा का स्टैचू है जो पूरा 80 फीट है बोध गया में, उसे किसने कंस्ट्रक्ट किया? तो वो जापानीज, ठीक है ना, तो वो जापानीज कंस्ट्रक्शन पर है। In the giant Buddha statue in Bodh Gaya, Bihar is 80 feet high. It is in the meditation, uh, sorry, meditation posture or the Dhyan Mudra where Buddha is seated on the lotus in the open air. It took 7 years to complete and is made of sandstone block and the red granites. The statue was built with the help of the Zoko sect of Japan. Where the word stupa has been used for the first time? तो पहली बार जो स्तूप शब्द है वो कहाँ पर यूज हुआ था? तो वो ऋग्वेद में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही होगा, Rigveda. The stupa site which is not connected with, uh, incident of Lord Buddha is life is, तो ये है सांची, है ना। तो ये, uh, जो लॉर्ड बुद्ध है उनके किसी भी लाइफ इंसिडेंट से, uh, इससे जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये लेकिन यहाँ पर इनका स्तूप है। It was also Asian name of world famous tourist destination of Sanchi, तो ये इसका नाम है ककनम। क्या नाम है? ककनम। तो ये एशियन नेम है किसका? सांची में। Sanchi is one of the prominent spot for Buddhist tourism in India. It is located at Sanchi in Raisen district of a Madhya Pradesh, ठीक है। सांची पॉपुलरली नोन एज ककनम या फिर ककनाया, ककनाडो बोटा, ठीक है ना, बोटा श्रीपत्तनम, ये सांची के सब पुराने नाम है। Has a singular distinction of having remarkable specimen of Buddhist art architecture right from early Mauryan period. UNESCO World Heritage Site Mahastupa stand here. ठीक है, तो ध्यान रखना कि सांची का पूरा नाम क्या है? ककनम। What is the correct chronological order of the following stupa? इस क्वेश्चन को छोड़ दें क्योंकि यहाँ पर कोई भी इनमें से सही नहीं है। World is unstable and transient is related to which of the following? तो ये, ये कौन बताता है कि वर्ल्ड पूरी तरह से अनस्टेबल है? तो ये बुद्धिज्म, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। हु एडवोकेटेड नियो बुद्धिज्म? तो ये नियो बुद्धिज्म है, इसको कौन, किसने एडवोकेट किया है? तो ये अंबेडकर जी ने करा है, ठीक है। Who among the following known as the light of Asia? तो किसे कहा गया है लाइट ऑफ एशिया? तो वो किसे कहा गया है? गौतम बुद्ध को कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा।
Gautam Buddha is also known as the Siddhartha Gautama, जो Shakyamuni simply the Buddha was a sage on which teachings, on whose teaching Buddhism was founded. Buddha is also prominent known as the light of Asia और the light of Bhim. और एडविन आर्नोल्ड ने बुक भी लिखी है द लाइट ऑफ एशिया, जो बुद्ध की लाइफ पर है। Who among the following is known as the light of Asia? तो अभी पढ़ा हमने लॉर्ड बुद्ध, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। With reference to the cultural history of India, which one of the following is the current description of the term paramitas? तो परामितास के लिए क्या कहा गया है, जो, जो उसका, आ, मतलब है, तो वो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, perfection whose attainment lead to the bodhisattva path. ठीक है ना, perfection whose attainment lead to the bodhisattva path, option number C हमारा सही हो जाएगा। Paramita in Buddhist term is translated as a perfection. ठीक है ना, तो परामिता का मतलब अगर आप बात करें तो परफेक्शन होता है। Toward the path of becoming Buddha, the paramitas represent qualities that the bodhisattva strive to perfect in order to purify karma and kalesh and develop bodhicitta. मतलब जो बोधिसत्व होते थे ना, इनका यही काम होता था कि दूसरे लोगों को ये इंस्पायर करते थे या उनको मोटिवेट करते थे, समझाते थे किस तरह से वो क्या कर सकते हैं, वो भी मतलब जो बौद्ध धर्म है उसको समझ सकते हैं, खुद के जो कर्म है वो कैसे प्योरीफाई कर सकते हैं, तो इसलिए परफेक्शन लाने वाला काम करते थे। Sir Edwin Arnold book the light of Asia is based on, तो किस पर बेस्ड है ये? तो ये है ललित विस्तार पर। ललित विस्तार महायान बुद्धिज्म की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है, तो ये उसी पर बेस्ड है। What is the fundamental difference between Hinayana and Mahayana sect of Buddhism? तो देखिए क्या फ़र्क है, देखो worship of god and goddess, क्योंकि जो हीनयान है वो वर्शिप नहीं मानता है गॉड और गॉडेस की, जबकि, अ, जो महायान है वो, अ, जो लॉर्ड बुद्ध है उनको भगवान की तरह मानता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी पे आप टिक कर लेना, वही ऊपर जो मैंने आपको बता दिया। Gautam Buddha was elevated to the position of god during the period of, तो गौतम बुद्ध को भगवान की तरफ कब माना जाने लगा? तो वो था कनिष्क का टाइम, जब हमारी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल होती है, और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में क्या होता है, जो हीनयान और महायान है वो आपस में डिवाइड हो जाते हैं। The first human statue worship in India, पहला किसी मनुष्य का जिस, का स्टैचू जिसे पूजा गया हो, तो वो कौन थे? वो थे बुद्ध। कौन थे? बुद्ध, है ना। इनकी मूर्ति पूजा होनी शुरू हुई। देखो उससे पहले मूर्ति पूजा हो रही थी, लेकिन उन्हें हमने कभी इंसान नहीं माना, उन्हें हम शुरू से भगवान मानते आ रहे थे। लेकिन जो बुद्ध है उनको पहले इंसान माना और फिर धीरे धीरे उनको इस तरह से उनको पूजना शुरू कर दिया। ठीक है, तो उस, उस तरह से पूछा ये। The oldest sculpture of Buddha is made in which style? जो ओल्डेस्ट स्कल्पचर है बुद्ध का वो किस तरह से बना हुआ है? तो यहाँ पर आपका more than one of the above हो जाएगा, क्योंकि आपको गांधार और मथुरा आपको दोनों का दिखाई देगा जो ओल्डेस्ट स्कल्पचर है बुद्ध का, यही इसमें बताया हुआ है और कुछ नहीं। Which of the following laid the foundation of idol worship in the country? तो ये किसने किया था जो ये आइडल वर्शिप है? ठीक है, तो ये बुद्धिज्म, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। Name the mudra which is represented by the Gandhara Buddha image of Sarnath at first sermon. तो यहाँ पर कौन सी मुद्रा थी जिसमें गांधार, जो गांधार बुद्ध इमेज है सारनाथ की, जो इसमें अपना वो पहला सरमन दे रहे हैं, तो उसमें वो कौन सी मुद्रा में है? तो वो है धर्मचक्र मुद्रा में, क्योंकि भाई वो उनका पहला क्या था, उनका फर्स्ट सरमन था, जिसे हम धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से ही जानते हैं। ठीक है, The standing statue of Gautam Buddha was built in which period? जो स्टैंडिंग स्टैचू है गौतम बुद्ध का वो किस पीरियड में बनाया गया? तो वो बनाया गया कुषाण पीरियड में, ठीक है। जो स्टैंडिंग स्टैचू है कुषाण पीरियड में। In India the Gandhara art flourish during the Kushan rule. तो इंडिया में जो कुषाण के टाइम पर ही जो गांधार आर्ट है उस टाइम पर बहुत ज़्यादा फ्लरिश हुई। Particularly Kanishka the greatest of the Kushan was a great pattern of art architecture. अब भाई जब वो उस टाइम का जो किंग है उसे ही आर्ट और आर्किटेक्चर का बहुत शौक होगा, तो कैसे वो चीज़ आगे नहीं बढ़ेगी। It was during his reign that Gandhara school of art flourish, both sitting and standing posture of Buddha statue were carved out. तो उसके टाइम पे सिटिंग और स्टैंडिंग दोनों पोजीशन में जो पोस्चर थे उसमें जो बुद्ध है उनकी स्टैचूज को बनाया गया मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में। And the Kushan art of Gandhara is mainly known for the wealth of sculpture recovered from the numerous Buddhist stupa and monastery. तो ज़्यादा जो काम हुआ है ये मथुरा में हुआ है, बाकी जो गांधार है उसे जाना जाता था जो वेल्थ ऑफ स्ट्रक्चर, मतलब उसमें भी अच्छे स्कल्पचर बनते थे, लेकिन अगर बात करें बौद्ध धर्म जुड़े हुए तो वो आपको मथुरा वाले में ज़्यादा दिखाई देंगे। Lord Buddha image is sometime shown with the hand gesture called the Bhumi Sparsh Mudra. ये क्या सिंबलाइज करता है आपको ये बताना है कि वो क्या सिंबलाइज करता है। फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर Buddha's calling of the earth to watch over Mara and to prevent Mara from the disturbing the his meditation, नहीं। सेकेंड है Buddha's calling of the earth to witness his purity and chastity despite the temptation of Mara, तो ये थोड़ा ऑप्शन संभाल के रखने वाला है। थर्ड ऑप्शन है आपका Buddha's reminder to his follower that they will arise from the earth and finally dissolve into the earth, बिल्कुल भी नहीं। और ये ए और बी दोनों से ये नहीं, तो ये वो जो ऑप्शन मैंने संभाल के रखने के लिए कहा था ना वही है इसका। In Bhumi Sparsh Mudra Buddha is seen seated with his right hand and a pendant over the right knee, stretching toward the ground with the palm inward while touching the lotus stone. The left hand can be seen with the palm upright in his lap. The gesture represents the moment of the Buddhist awaken, awakening as he claimed the earth as a witness of his enlightenment just before he realized enlightenment. It is believed that the demon Mara tried to threaten him with the armies of demons, which represent the defeat of Mara and his demonic army by Buddha. Sarnath Buddha image of Bhumi Sparsh Mudra belong to, तो जो सारनाथ में जो भूमि स्पर्श मुद्रा है वो किससे जुड़ी हुई है? तो वो सारनाथ में जो बुद्ध इमेज है भूमि स्पर्श मुद्रा की वो बिलोंग करती है गुप्ता पीरियड से। कब से बिलोंग करती है? गुप्ता पीरियड से बिलोंग करती है, ठीक है। With reference to the cultural history of India consider the following pair, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। तो परिव्राजका आपको बताना है कौन सही है, श्रमणा, तो यहाँ पर हम डायरेक्टली इसका आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा। उपासक कौन है? तो are the lay follower of Buddhism, जो मॉन्क्स नहीं है, फॉलोवर है वो बुद्धिज्म के लेकिन मॉन्क्स नहीं है, ध्यान रखना। परिव्राजक लिटरली इसका मतलब होता है मेल रेनिसिएंट या फिर वेंडर। बुद्धिस्ट भिक्षु प्रिमरली नॉन एज था, जो बुद्धिस्ट भिक्षु होते हैं ना, खासकर जो मेल होते हैं उनको बोलता है परि, परिव्राजक, ठीक है। और श्रमणा होता है ऐसे मॉन्क, ठीक है, जो एसेटिक ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं और वो किसी भी धर्म के हो सकते हैं, ठीक है, समझ गए।
Sarnath Buddha image of Bhumi Sparsh Mudra भी बिलोंग्स टू, अभी पढ़ के आए हूँ Gupta period, option number B से हो जाएगा। Kushinagar was the capital of Malla republic और ये है लॉर्ड बुद्ध महापरिनिर्वाण टुक प्लेस है। देखो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन आपस में अब लॉर्ड बुद्ध है उन्हें महापरिनिर्वाण परिनिर्वाण जो कुशीनगर में मिला, तो इसका मतलब, तो इसका ये रीज़न कैसे हो गया है ना कि भाई कुशीनगर की कैपिटल मल थी, तो दोनों सही है लेकिन आपस में कोई भी मेल मिलाप नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाएंगे। Which of the following pair are correctly match? Lothal क्या है? एशियन डॉकयार्ड है, सही है। सारनाथ फर्स्ट सरमन बुद्ध, ये भी सही है। Rajgir lion capital of Ashoka, Nalanda great seat of Buddhist learning. तो ये आपका जो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो थ्री है ना ये सही नहीं है, बाकी आपका फर्स्ट टू और फोर ये आपके सही हो जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ आप यहाँ पर जाओगे, ठीक है, क्योंकि जो ल-, अ, लॉयन वाला जो अशोक वाला है वो सारनाथ के लिए फेमस है, ठीक है। तो राजगीर क्या है? एक पिल-, पिलग्रिमेज सेंटर है बुद्धिस्ट का, हिंदुइज्म का, जैन का, and famous for its hot water spring, अपनी हॉट वाटर स्प्रिंग के लिए फेमस है ये। जबकि जो लॉयन कैपिटल ऑफ अशोक है वो सारनाथ में है, ना कि आपकी राजगीर में। The remains of Asian dockyard ये हमने पढ़ी ली है। In the Mahayana Buddhism the Bodhisattva Avalokiteshvara was known as, तो उन्हें क्या बोला जाता है? उन्हें पद्मपाणि बोला जाता था। जो बोधिसत्वा थे अवलोकितेश्वरा, उन्हें पद्मपाणि, ठीक है, Mahayana Buddhism. With reference to religious history of India, consider the following statement. Sthavastivadin belongs to Mahayana Buddhism, तो नहीं, क्योंकि देखो स्थावर्धनी तो बोलते थे जो ट्रेडिशन, जो पुराना जो ओल्ड ट्रेडिशन है ना, उनका अभी भी उसी में फेथ था, ठीक है। तो ये तो क्या हो जाता है आपका, ये तो आपका गलत हो जाता है। Lokatavadini sect was an offshoot of Mahasanghika sect of Buddhism, ये सही है। The deification of Buddhas by Mahasanghika fostered the Mahayana Buddhism, ये भी सही है। तो टू और थ्री सही है, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। Consider the following deification of the Buddha, treading the path of Bodhisattva, image worship and ritual, तो यहाँ पर आपका तीनों ही यहाँ पर आपके ऑप्शन सही हैं, ठीक है, महायान से जुड़े हुए हैं तीनों ही। With reference to the religious history of India, consider the following statement. The concept of Bodhisattva is central to the Hinayana sect of Buddhism. तो यहाँ पर ये आपका सही है कि जो बोधिसत्व का जो कॉन्सेप्ट है वो हीनयान में चलता था। नहीं नहीं नहीं, concept of Bodhisattva is central to the Hinayana sect of Buddhism. दूसरा है यहाँ पर बोधिसत्व, हाँ तो ये आपका आपका गलत हो जाएगा क्योंकि ये जो बोधिसत्व है ये तो आपका महायान में चलता था और यहाँ पर पूछा गया, यहाँ पर कहा गया हीनयान में, ठीक है ना, तो हीनयान में नहीं महायान में चलता था, तो ये गलत हो गया। सेकंड है यहाँ पर Bodhisattva is a compassionate one of his way to enlightenment, ये सही है क्योंकि वो, वो तो एनलाइटमेंट वाला काम ही था उनका। Bodhisattva delay achieving his salvation to help all sentiments belong to the path to it, कि मतलब वो अपना खुद का साल्वेशन भी डिले कर दिया करते थे दूसरों को सही पाथ दिखाने के लिए, तो ये सही है। तो टू और थ्री यहाँ पर सही हो जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। और ध्यान रखना कि जो बोधिसत्व है वो महायान में होते थे, ना कि हीनयान में। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है यहाँ पर, the largest and the most evolve rock cut chaitya hall of the Hinayana phase is situated at. तो रॉक कट चैत्य हॉल है हीनयान का, ठीक है, वो कौन कहाँ पर है? तो वो है कार्ले में। कहाँ पर है? कार्ले, ठीक है। कार्ले कहाँ पर है आपका? तो ये महाराष्ट्र में है।
Which Indian Buddhist monk has been sent to China in the first century AD? तो किसको भेजा गया था? तो वो थे नागार्जुन, है ना, हमने पहले भी पढ़ा था, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। इन्होंने ही मध्य मार्ग की, अ, म-, माध्यमिक कारिका को, अ, का जो कॉन्सेप्ट है, जो बुक है, वो लिखी थी, जिसमें बात की गई थी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। इन्हीं को इंडिया का आइंस्टीन भी कहा जाता था। द डॉक्ट्राइन ऑफ वॉइड, शून्यता, ये किसके, किसने दी थी? ये भी नागार्जुन ने ही, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। To which Buddhist school did Nagarjuna belong? तो किस स्कूल से बिलोंग करते थे? तो वो भी ये option number C Madhyamika. Buddhist centre of learning is, तो कहा विक्रमशिला, ठीक है, विक्रमशिला, ये तीनों नहीं है, वैसे तो और भी लर्निंग सेंटर थे, लेकिन इनमें से कौन है? तो Vikramshila. Which one of the following ruler did not contribute toward the expansion of Buddhism? तो इनमें से कौन सा रूलर है जिसने बुद्धिज्म के एक्सपेंशन के लिए कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं किया? देखो हर्षवर्धन ने भी किया, कनिष्क ने भी किया, अशोक ने भी किया, किसने नहीं किया? पुष्यमित्र शुंगा ने नहीं किया, क्योंकि ये तो बल्कि क्या था, ये तो बुद्धिज्म को खत्म करना चाहता था, ठीक है। Which among the following state Odantapuri education centre was situated? तो ये कहाँ पर है? तो ये उदंतपुरी जो एजुकेशन सेंटर है ये है बिहार में। कहाँ पर है? बिहार में। तो उदंतपुरी को ये एक प्रोमिनेंट एजुकेशन सेंटर है एशियन टाइम का, ये मगध में सिचुएटेड है जो आपका प्रेजेंट अभी बिहार में है, और इसे स्टैब्लिश किया था जो पाल एम्परर थे गोपाल फर्स्ट ने। Vallabhi university was situated in, तो कहाँ पर है ये? आपकी गुजरात में है वल्लभी यूनिवर्सिटी, ठीक है। Nalanda university was founded during the dynasty of, तो जो नालंदा यूनिवर्सिटी है वो किसकी, किस डायनेस्टी के टाइम पे, अ, फाउंड की गई थी? तो ये थी गुप्ता डायनेस्टी, ठीक है ना, कौन सी? Gupta dynasty. Nalanda was a large Buddhist monastery in the ancient kingdom of Magadh. Historian often described Nalanda as a university. Nalanda flourished under Gupta ruler and famous for Buddhist religion, uh, religious philosophies. Who was the founder of Nalanda University? Chandragupta Vikramaditya, Kumar Gupta, और कौन से ऑप्शन है यहाँ पर आपके? धर्मपाल और पुष्पगुप्ता। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पर कुमार गुप्ता, जो हमने अभी नीचे देखा था। Nalanda university was the world first international university founded in the 450 AD during the reign of Kumar Gupta. The great archaeologist Alexander Cunningham identified this site as Nalanda university. तो इसके से भी जो बाद में पता लगाया था, आइडेंटिफाई किया था, तो वो भी अलेक्जेंडर कनिंघम ही थे। Why was Nalanda university famous in the world? क्यों फेमस थी? तो ये थी अपनी बुद्धिस्ट रिलीजियस फिलोसफीज के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। With reference to the religious history of India, consider the following statement. Svatantrika and Samatya were the sect of Jainism. ये यहाँ पर पूछा गया है कौन सा आपका सही है, ठीक है ना, करेक्ट पूछा गया है, तो ये तो गलत हो जाता है। ये स्वतांत्रिक और सामात्य तो हमने पढ़ा था, तो हीनयान सेक्ट से बिलोंग करते हैं। Sarvastivadin held that the constituent of phenomena were not wholly momentary but they existed forever in a latent form. तो ये आपका सही है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पर, टू ओनली।
Till the twelfth century Nalanda Mahavihara lost its glory, state protection ceased to be available to Mahavira. तो ये आपका बिल्कुल सही है, दोनों ही स्टेटमेंट एकदम सही है। देखो होता क्या है, नालंदा बहुत फेमस सेंटर था बुद्धिज्म का, लर्निंग का, यूनिवर्सिटी भी थी। It was located at Rajgir in southern Bihar. Nalanda University came into existence during the period of Gupta. तो गुप्ता के टाइम पे जो नालंदा यूनिवर्सिटी है उसका यहाँ पर मतलब से फाउंड किया गया था। लेकिन जैसे ही ट्वेल्थ सेंचुरी आती है, Mahavihara went due to Muslim invasion. यहाँ पर अब क्या होता है, मुस्लिम का जो इन्वेजन है वो शुरू हो जाता है। अब जो इंपॉर्टेंस थी नालंदा की वो धीरे धीरे खत्म होती जा रही थी due to Pala rulers of Bengal, क्योंकि जो पाल रूलर्स थे बंगाल के उन्होंने अब इसको प्रोटेक्शन देना बंद कर दिया। उनका अब ध्यान किधर चला गया, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी पे। तो नालंदा की जो वैल्यू थी वो कम होती चली गई। तो इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, असर्शन भी सही है और रीजन भी उसका सही है। Nav Nalanda Mahavihara is famous for, तो ये किस लिए फेमस है, ये है पाल रिसर्च सेंटर के लिए फेमस, पाली रिसर्च सेंटर के लिए जो नव नालंदा है जिसे 1951 में दोबारा से बिहार गवर्नमेंट ने शुरू करा है, तो ये फेमस है पाली रिसर्च सेंटर के लिए। Which of the following were common to both Buddhism and Jainism? तो कौन क्या चीज़ कॉमन है इसमें? Avoidance of extremities of penance and enjoyment, indifference to the authority of Vedas, denial of efficiency of ritual, non injury to animal life. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका टू कुछ वो भी दे रखा है कि एक सेकेंड ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, क्योंकि देखो ये जो चीज़ है ना, avoidance of extremities of penance and enjoyment, तो ये जो तपस्या है एकदम बड़े वाली, संन्यासी बनने वाली, तो ये जैन धर्म फॉलो करता था, बुद्धिज्म ने इतना कठोर होने के लिए कभी नहीं कहा। तो बाकी ये तीनों सही हैं। बाकी यहाँ थोड़े हम इसमें कह सकते हैं कि इसमें ये दोनों की सोच में फर्स्ट वाले पॉइंट को लेके अलग है। तो यहाँ भी ये सेम ही क्वेश्चन है। Which one of the following is not common between the Buddhism and, uh, Jainism? तो ये है आपका option number C, self mortification. इन दोनों को लेके इन दोनों की जो, uh, वो थे मत थे वो सेम नहीं थे। Lord Buddha preach the first four noble truth, put them in a correct order using the code given below. तो पहला है देयर इज अ सफरिंग, ठीक है। फिर दूसरा क्या होगा आपका, दूसरा है आपका there is a cause of suffering. फिर उसके बाद आपका जो ये बी वाला है ये आएगा there is a cessation of suffering, और फिर फोर्थ है there is a path leading to the cessation of suffering. तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, A D B C. Both Jainism and Buddhism believe that, तो किसमें बिलीव करते थे, philosophy of karma and transmigration of soul were correct. तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। Both Buddhism and Jainism believe in the concept of karma but state that our past action affect our present and future. दोनों का मानना था कि जो हमारे पास्ट एक्शन है वही इफेक्ट करते हैं हमारे प्रेजेंट और फ्यूचर पर। One could do evil in the life and reborn to a worm in the next life. मतलब आपके जो पुराने जन्मों के जो कर्म है वही आपको, आपको नेक्स्ट जो आपका जन्म होने वाला है उसमें आपको भोगने के लिए मिलता है। Similarly affliction in this life are often explain away as a effect of karma of a previous life. तो वही मुझे बताया बस। Rejected the concept of rebirth, ये बताया जो फिलोसफी है बुद्धिज्म की वो क्या करती है, वो रिजेक्ट करती है कॉन्सेप्ट ऑफ रीबर्थ को। तो ये तो बिल्कुल गलत है क्योंकि बुद्धिज्म तो रीबर्थ में बिलीव करता है। सोल इज मॉर्टल, तो हाँ ये वो कहते थे कि सोल कभी मरती नहीं है, वो क्या है, वो मॉर्टल है, ठीक है, वो सॉरी सोल इज मॉर्टल, तो ये उनका सही स्टेटमेंट था कि जो सोल है वो क्या है, वो भी मॉर्टल है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
यहाँ पर बात करते हैं which of the following statement is are correct about Buddhism. तो ये बुद्धिज्म के बारे में बताना है कि इसमें से कौन सही है। It did not reject caste system, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, ये हमारी सही हो जाती है। It challenge highest social rank Brahmins, तो ये भी आपकी जो स्टेटमेंट है सही है। It pointed certain caste as low, तो ये भी सही है ना। ज़्यादातर हम लोगों को ये लगता है कि जो बुद्धिज़्म है वो कास्ट डिस्टिंक्शन में बिलीव नहीं करता था, लेकिन इस ऑप्शन को देख के आपके थोड़े से होश उड़ गई होंगे कि कहीं ना कहीं यहाँ पर भी जो कुछ कास्ट है उनको, अ, लो समझा जाता था। बेसिकली उन्होंने जो चैलेंज किया था वो ब्राह्मण कास्ट को किया था, ठीक है। बल्कि आप जब ललित विस्तार को पढ़ेंगे, जो एक महायान का बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, बुद्धिज़्म का जो टेक्स्ट है, उसमें ये बताया हुआ है कि जो, अ, बुद्ध हैं उनका जब जन्म होने वाला था तो उससे पहले देवताओं की मीटिंग होती है कि इन्हें किस कुल में पैदा करना चाहिए, कि ये शूद्र और जो वैश्य कुल है उसमें पैदा नहीं हो सकते हैं, या तो ये ब्राह्मणों में जाएंगे या फिर क्षत्रिय कुल में जाएंगे। और वो बौद्ध धर्म की बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, है ना। तो इसलिए कहीं ना कहीं तो यहाँ पर बात आती है कास्ट और क्लास की। हालांकि वो एक, वो जो स्टोरी है, ठीक है, हम उस पर ज़्यादा नहीं बात करेंगे, लेकिन यहाँ आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि इससे आपका ये जो क्वेश्चन है गलत हो सकता है अगर आप ऐसा सोचते हो कि ये किसी भी कास्ट को, किसी भी सर्टेन कास्ट को हाई या लो नहीं समझते थे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। अनंत मा, अ, अनंत आत्मावाद, ठीक है, no self is a doctrine of, तो ये किसका वो था, डॉक्ट्राइन था, तो ये बुद्धिज्म का था, ठीक है। The reason included in the expansion of Buddhism, the simplicity of religion, special appeal toward Dalits, missionary concept of religion and re-, regional language, the soundness of Vedic spirit by philosopher. तो इसमें से क्या रीज़न था जिसकी वजह से जो बुद्धिज़्म है उसका एक्सपेंशन हुआ? तो यहाँ पर आपकी चार स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। द सिंप्लिसिटी ऑफ रिलीजन, ठीक है, special appeal towards Dalit, missionary concept of religion और रीजनल लैंग्वेजेस, ठीक है। बा-, बाकी देखो वैदिक स्पिरिट वगैरह की ये लोग बात नहीं करते थे, ठीक है, इनके तो अपने आर्य सत्ता थे, एट फोल्ड पाथ, उसको फॉलो करते थे। Who has propounded the doctrine of momentariness, तो ये किसने किया था? तो ये बुद्ध, ठीक है। Why did Buddhism start declining in India in the early medieval time, तो क्यों डिक्लाइन होने लगा? तो Buddha was that time considered one of the incarnation of Vishnu that become a part of Vaishnavism. तो ये देखो बिल्कुल सही है, है ना, क्योंकि धीरे धीरे बुद्ध को ये माना जाने लगा कि वो विष्णु के ही अवतार हैं और फिर धीरे धीरे इनको विष्णु वैष्णविज्म का पार्ट बना दिया। सेकेंड है यहाँ पर the invading tribes of Central Asia till the time of last Gupta king adopted Hinduism, persecuted Buddhism. तो ऐसा तो नहीं है, देखो गुप्ता के टाइम पे जो हिंदुइज्म है उन्होंने मानते हैं वो फैला, लेकिन उन्होंने जो बुद्धिज्म है उसको भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर संरक्षण दी। तो यहाँ पर वो देखो उसे हटाना तो बिल्कुल नहीं चाहते थे, ये गलत हो जाएगा। ये जो गुप्ता है भाई उन पर झूठा नाम लगा रहे हैं। The kings of Gupta dynasty were strongly oppose to Buddhism, तो बिल्कुल स्टेटमेंट गलत है। तो अब यहाँ पर आपकी जो स्टेटमेंट सही है वो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, ठीक है। Consider the following statement, what is the difference between chaityas and vihar. तो देखो चैत्यास और विहार में बताया है, तो यहाँ पे vihar is a place of worship while chaitya is a dwelling, नहीं, chaitya is a place of worship while vihar is dwelling place.
देयर इज नो, तो इसमें से तो कोई है ही नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पर कि जो चैत्या थी वो एक, अ, क्या था, एक जगह थी जहाँ पर प्रेयर की जाती थी और वहीं जो विहार थे वहाँ पर रुका जाता था, है ना, जहाँ पर रहने की व्यवस्था होती थी। Some Buddhist rock cut caves are called chaityas while other are called viharas. What is the difference between the two? वही जो हमने ऊपर पढ़ा, दोनों में क्या फ़र्क था। देखो जो चैत्या थे वो ऐसी जगह थी, मैंने आपको पता है ना, चैत्या मतलब चिता और चिता मतलब जहाँ पर उनके जो, जिन्हें वो बहुत ज़्यादा मानते थे उनकी बिलोंगिंग्स वहाँ के पे रखी जाती थी, है ना। तो वहाँ पर कोई सोने से तो रहा, वहाँ पर क्या होगी, वहाँ पर पूजा होगी, और जो उसके आसपास जो घर गाँव बन जाते थे उसको विहारास बोलते थे, ठीक है, जहाँ पे मॉन्क्स रहते थे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही होगा। Consider the following statement. The early Chaitya Grand Vihar of Guntupalli in West Godavari district are rock cut. तो ये बिल्कुल सही है। The Chaityas and Viharas of Eastern Deccan are usually rock cut, ये बिल्कुल गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही है कि जो अर्ली चैत्य गृहस्थ थे विहारास थे जो गुंटूपल्ली में थे, जो आपका वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में है, वो सारे रॉक कट थे, लेकिन ये डेक्कन वाले ये रॉक कट नहीं थे। Guntupalli in Godavari district of Andhra Pradesh, it has rock cut chaityas and vihar. There are pieces of evidence of construction of chaityas and viharas from two like forty nine century, 2 to 4 century and 5 6 century. Chaityas and viharas of East Deccan are generally constructed using brick. ठीक है, तो जो ईस्टर्न डेक्कन साइड वाले जो चैत्यास विहार थे वो किसके बने हुए थे, वो ब्रिक्स के बने हुए थे। Okay, which form of Buddhism was prominent during the Sultanate period? तो देखो जो सल्तनत पीरियड के टाइम पे, जब यहाँ अब आप आ चुके हैं, यहाँ पर मुस्लिम्स आ चुके हैं, ठीक है, तो ये जो यहाँ पर इस टाइम पे कौन सी बुद्धिज्म की फॉर्म से सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट थी, तो वो थी यहाँ पर वज्रयान। कौन सी थी? वज्रयान। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर याद रखना, वज्रयान। ठीक है, In the medieval period, Vajrayana sect of Buddhism was most prominent. Vajrayana mostly flourished in the 8th century. और जो ये प्रिंसिपल है वज्रयान के आपको कहाँ पर मिलेंगे, तो ये मिलेंगे मंजूश्री मूलकल्प और गुहिया समाज। ठीक है ना, ये गुहिया समाज जो है यहाँ पर आपको मिलेंगे। बस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये है कि सल्तनत पीरियड के टाइम पे बुद्धिज्म की कौन सी फॉर्म थी जो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट थी, तो वो थी Vajrayana. Which, uh, with reference to the Indian history, who among the following is the future Buddha yet to came to save the world? कि मतलब जब, uh, दुनिया को बचाने के लिए फ्यूचर बुद्धा कौन से आएंगे, तो उनका क्या नाम होगा, तो उनका नाम होगा मैत्रेय। ठीक है, Which one of the following statement is correct? तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Ajanta cave lie in the gorge of Waghora river. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए ही सही है, तो बाकी हम जाएंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं। तो अजंता जो केव्स हैं वो कहाँ पर है, तो लाई करती हैं वो जो, अ, वघोरा रिवर है वहाँ पर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। और ये कहाँ पर है, तो ये है औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र में। तो यहाँ पर हमारे पूरे 130 जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जैन रिलीजन, जल्दी लेकर आएंगे हम वीडियो को और सारे क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताना कि ये लेक्चर आपको कैसे लग रहे हैं। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, चलते हैं।